Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम जनवरी थर्ड वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs एक साथ कवर करने वाले हैं। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily Current Affairs नहीं देख पाए हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने जनवरी थर्ड वीक के सभी Current Affairs एक साथ कवर कर सकते हैं। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको बता दें, रिपब्लिक डे सेल के तहत स्पेशल ऑफर चल रहा है twenty second January to twenty seventh January twenty twenty three, जिसके तहत आपको हमारा ये one year membership plan only two ninety nine rupees में प्राप्त हो जाएगा। तो इसमें जितने भी हमारा PDF मटेरियल है जो आपके banking, SSC, railway, state PCS सब एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। कोई भी अगर आपका डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिएगा। और एक और बात आपको बता दूं, आप हमारे इस पूरे PDF मटेरियल को Current Affairs Funda ऐप से भी एक्सेस कर सकते हैं। यदि आपके पास लैपटॉप या सिस्टम है तो आप वेब एक्सेस भी कर सकते हैं, तो जैसा आपका मन चाहे। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की।
Who won Miss Universe 2022 title? Miss Universe 2022 का खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है आर बोनी कैप्रियल। तो जानिएगा आर बोनी कैप्रियल ये यूएसए से हैं और मिस यूनिवर्स 2022 का टाइटल उन्होंने जीत लिया है। अच्छा, आपको सबसे महत्वपूर्ण ये जानना चाहिए, जो ये मिस यूनिवर्स 2022 हुआ है ये सेवेंटी फर्स्ट एडिशन रहा है इस कंपटीशन का, मिस यूनिवर्स का सेवेंटी फर्स्ट एडिशन रहा है, यूएसए में ही हुआ है। और जो मिस यूनिवर्स 2021 रही भारत की हरनाज संधू, उन्होंने इन्हें आर बोनी गैब्रियल को ये ताज पहनाया है। आपको जानना चाहिए फर्स्ट रनअप की अगर हम बात करें तो वेनेजुएला की अमांडा टुजामेल ये फर्स्ट रनअप रही और डोमिनिकन रिपब्लिक की एंड्रीना मार्टिनेज ये सेकंड रनर अप रही है। भारत की ओर से दिविता राय ये टॉप 16 में ही जगह बना पाई। Eighth Vande Bharat Express connects which stations? आठवीं वंदे भारत एक्सप्रेस किन स्टेशनों को जोड़ती है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है सिकंदराबाद एंड विशाखापट्टनम। जानिएगा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जो कि सिकंदराबाद और विशाखापट्टनम को कनेक्ट करती है, इसे हाल ही में हरी झंडी दिखाई है। आपको बता दें ये इंडियन रेलवेज के द्वारा इंट्रोड्यूस की गई एट्थ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है और फर्स्ट वन है जो कि दो तेलुगु स्पीकिंग स्टेट्स यानी कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश को कनेक्ट करता है और 700 किलोमीटर की डिस्टेंस ये कवर करती है वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन।
आपको बता दें विशाखापट्टनम में, राजामुंद्री में और विजयवाड़ा में इसके स्टेशन होंगे आंध्र प्रदेश में। और अगर हम तेलंगाना में बात करें तो खम्मम, वरंगल और सिकंद सिकंदराबाद में इसके स्टेशन होंगे। आपको जानना चाहिए वंदे भारत 2.0 ये इम्प्रूव्ड फीचर्स और मोर एडवांसमेंट्स के साथ लॉन्च की गई है और केवल 52 सेकेंड्स में 100 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड ये पकड़ सकती है और मैक्सिमम स्पीड इसकी 180 किलोमीटर्स पर आवर है। आपको बता दें इसमें indigenously developed train collision avoidance system भी यानी कि कवच सिस्टम भी शामिल है। CII bio energy summit held in which city? CII जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option C New Delhi. तो जानिएगा बायो एनर्जी समिट ये न्यू दिल्ली में हुआ है और जो Union Minister for Petroleum and Natural Gas हैं हरदीप सिंह पुरी, इन्होंने इसे एड्रेस किया है। तो ये जो बायो एनर्जी समिट हुआ ये Confederation of Indian Energy Indian Industry यानी कि सीआईआई इसका इवेंट होता है। और कौन सा एडिशन रहा इस बार? इलेवेंथ एडिशन रहा है। इसका थीम भी महत्वपूर्ण है, energy transition solution for a sustainable tomorrow. अच्छा, इसी दौरान जो हरदीप सिंह पुरी हैं इन्होंने कुछ बातें याद दिलाई, वो फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या इन्होंने बोला अपने संबोधन में। इन्होंने बताया कि 2013-14 में 1.53% पेट्रोल में एथेनॉल ब्लेंडिंग की मात्रा थी और ये जुलाई 2022 तक 10.17% हो गई है। और ये भी कहा है कि 2025 तक हम 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग का जो हमारा टारगेट है उसे अचीव करेंगे। साथ ही उन्होंने ये बताया कि इंडियन गवर्नमेंट ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी को भी इनेक्ट किया है जिसका टारगेट है फाइव मिलियन टन्स हाइड्रोजन प्रोड्यूस करना 2030 तक। When is the Armed Forces Veterans Day celebrated? सशस्त्र सेना पूर्व सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी जनवरी 14। तो जानेगा seventh Armed Forces Veterans Day ये 14 जनवरी को सेलिब्रेट किया जा रहा है। और क्यों किया जा रहा है? क्योंकि 14 जनवरी 1953 को जो हमारे first Indian commander in chief of Indian Army रहे फील्ड मार्शल के एम करियप्पा, ये रिटायर हो गए थे सर्विस से इसी दिन। आपको जाना चाहिए जो सेलिब्रेशंस हैं ये नाइन लोकेशंस में हुई पूरे इंडिया में, लेकिन जो मेन फंक्शन हुआ वो देहरादून में हुआ है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई मेन फंक्शन की देहरादून में। अच्छा, इसी दौरान रक्षा मंत्री ने soul of steel alpine challenge भी लॉन्च किया है। ये जो चैलेंज है इसका मकसद है जो बॉर्डर एरियाज हैं वहाँ पर टूरिज्म को प्रमोट करना। तो इसकी शुरुआत उत्तराखंड से हो रही है। आपको जानना चाहिए वेटरन्स डे है ये हम साल 2017 से ही मनाते आ रहे हैं।
Under which project India will provide essential medical supplies to developing nations? Bharat किस परियोजना के तहत विकासशील देशों को आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति प्रदान करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, आरोग्य मैत्री। तो आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने आरोग्य मैत्री प्रोजेक्ट को अनाउंस किया है। इसके तहत भारत कोई भी डेवलपिंग कंट्री है जहां पर नेचुरल डिजास्टर्स या फिर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हुआ है, उन्हें एसेंशियल मेडिकल सप्लाईज प्रोवाइड करेगा। आप सभी जानते हैं वैक्सीन मैत्री एक इनिशिएटिव हमारी ओर से चलाया गया था कोविड पेंडेमिक के टाइम पर, जहां पर हमने 100 देशों से ज़्यादा में जो है made in India vaccine provide कराई थी। Sanjeev Chadha is the CEO of which bank? His tenure has been extended till June 30. Sanjeev Chadha किस बैंक के सीईओ हैं? उनका कार्यकाल 30 जून तक बढ़ा दिया गया है। सही answer option B, Bank of Baroda. तो जानेगा appointments committee of the cabinet, इन्होंने अपनी मंजूरी दे दी है कि बैंक ऑफ बड़ौदा के जो इनक्यूबमेंट चीफ एग्जीक्यूटिव हैं संजीव चड्ढा, इनका जो कार्यकाल है उसको एक्सटेंड किया जा रहा है 30 जून तक, तो इस पर मंजूरी दे दी गई है। इसी के साथ आपको जानना चाहिए जो फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशंस ब्यूरो है FSIB, इसने रिकमेंड किया है कि जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं देवदत्ता चंद, इन्हें मैनेजिंग डायरेक्टर के पद पर एलिवेट कर दिया जाए बैंक ऑफ बड़ौदा में। साथ ही ये भी इन्होंने रिकमेंडेशन किया है कि रजनीश कर्नाटक, इनको एमडी की पोस्ट पर और सीईओ की पोस्ट पर जो है एलिवेट कर दिया जाए बैंक ऑफ इंडिया में। कर्नाटका बैंक लिमिटेड के बारे में भी आपको जानना चाहिए, इन्होंने शेखर राव को जो है executive director of the bank appoint करने का निर्णय लिया है 3 साल के लिए। Which ministry has discontinued Padho Pradesh scheme? किस मंत्रालय ने पढ़ो प्रदेश योजना को बंद कर दिया है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स। जानेगा मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, इन्होंने फैसला किया है कि हम पढ़ो प्रदेश नाम की जो स्कीम है उसको डिसकंटिन्यू कर रहे हैं, उसको बंद कर रहे हैं। ये जो पढ़ो प्रदेश स्कीम है ये माइनॉरिटीज कम्युनिटीज से संबंधित है। जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स हैं माइनॉरिटी कम्युनिटीज से संबंधित, यदि वो ओवरसीज स्टडीज़ करना चाहते हैं, विदेश में पढ़ना चाहते हैं, तो जो एजुकेशन लोन वो लेते हैं उस पर सरकार की ओर से कुछ इंटरेस्ट सब्सिडी दी जाती है इस स्कीम के तहत। तो सभी बैंकों को इंडियन बैंक्स एसोसिएशन द्वारा नोटिफाई करवा दिया गया है कि ये जो पढ़ो प्रदेश इंटरेस्ट सब्सिडी स्कीम है इसे डिसकंटिन्यू किया जा रहा है। आपको बता दें ये जो स्कीम है ये केनरा बैंक के थ्रू इम्प्लीमेंट की जा रही थी, यानी कि केनरा बैंक इसका नोडल बैंक था।
इसी स्कीम का ऑब्जेक्टिव हम बता दें आपको, ये था वही जैसा मैंने बताया, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं माइनॉरिटीज़ कम्युनिटीज़ में, यदि वो विदेश में पढ़ना चाहते हैं तो जो लोन उन्होंने लिया है उस पर सरकार कुछ इंटरेस्ट सब्सिडी देगी। और prime minister's June 2006 15 point programme for the welfare of minorities के तहत इसे घोषित किया गया था इसी स्कीम को। What is the minimum paid up capital that a new umbrella entity should have? New umbrella entity के पास न्यूनतम कितनी चुकता पूंजी होनी चाहिए? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी 500 करोड़ रुपीस। जानेगा हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि जो न्यू अम्ब्रेला एंटिटी नेटवर्क है NUE, इसे अब हम अब इसे अभी हम होल्ड पर रखें, यानी कि अब इस पर कोई प्रोग्रेस या फिर कोई डिसीजन आरबीआई द्वारा नहीं लिया जा रहा है। आपको बता दें national payments corporation of India जो है ना एनपीसीआई, इसी की तरह एंटिटी होने वाली है। एनपीसीआई का जो वर्कलोड है उसको थोड़ा कम किया जाएगा। तो अब तक इस ये, ये जो NUE नेटवर्क है इसके लिए फेसबुक, गूगल, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और कंपनीज ने भी अप्लाई किया था, लेकिन आरबीआई के एक्सपेक्टेशन के हिसाब पर कोई भी खरा नहीं उतरा है। अब जानते हैं कि न्यू अम्ब्रेला एंटिटी आखिर होता क्या है। आपको बता दें आरबीआई ने इसका स्वरूप तैयार किया है और ये जो है जो रिटेल स्पेस है एक नया पेमेंट सिस्टम की तरह ये कार्य करेगा, जैसे एटीएम्स में white label, POS, Aadhaar based payments and remittance services, उसके लिए तैयार किया जा रहा है। तो क्या है ये एक तरह का जो न्यू पेमेंट सिस्टम है उसको मैनेज करेगा, उसको सेटअप करेगा। आपको बता दें ये कंपनीज एक्ट 2013 के तहत इनकॉर्पोरेट एंटिटी होगी और ये फॉर प्रॉफिट और सेक्शन 8 कंपनी भी हो सकती है। फिलहाल आप जानते हैं कि जो अम्ब्रेला एंटिटी है रिटेल पेमेंट सिस्टम के लिए भारत में वो एनपीसीआई है, जो कि एक नॉन प्रॉफिट एंटिटी है। अगर हम बात करते हैं इसी की NUE की, तो ये जो कंपनी है ये एक कंपनी होगी जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा ऑथराइज्ड होगी under section 4 of the payment and settlement systems act 2007। Minimum paid up capital इसकी 500 करोड़ रुपए होनी चाहिए। ये आ रही है आपको बात समझ में? और इसमें कम से कम 3 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस होना चाहिए पेमेंट इकोसिस्टम में। No single promoter, promoter group shall have more than 40% investment in the capital of the NUE। जो NUE कैपिटल है उसमें 40% से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं होनी चाहिए सिंगल प्रमोटर की या फिर प्रमोटर ग्रुप्स की। साथ ही इसमें ये बताया कि जब आप एप्लीकेशन दे रहे हैं NUE के लिए तो जो प्रमोटर्स हैं उनके पास 10% से कम या 50 करोड़ रुपए उनके पास होनी चाहिए, उसका कंट्रीब्यूशन उनका होना चाहिए जब एप्लीकेशन दे रहे हैं। साथ ही बताया है कि प्रमोटर्स जो हैं वो मिनिमम 25% अपना जो शेयर होल्डिंग है उसे डाइल्यूट कर देंगे 5 साल के बाद, जब ये NUE सेटअप हो जाए उसके 5 साल के बाद। और जो मिनिमम नेट वर्थ है ये 300 करोड़ रुपए हमेशा है होनी चाहिए NUE के पास।
Small Industries Development Bank of India will partner with the Association of Micro Finance Institutions of India to support women entrepreneurs in which state? भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक किस राज्य में महिला उद्यमियों का समर्थन करने के लिए Association of Micro Finance Institutions of India के साथ भागीदारी करेगा? सही answer option D West Bengal है। तो जानिएगा Small Industries Development Bank of India ये Association of Micro Finance Institutions of India के साथ पार्टनरशिप करेगा, जिसके तहत जो वेस्ट बंगाल के बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनमें विमेन एंटरप्रेन्योर्स जो हैं उनको सपोर्ट किया जाएगा। तो उनको एक मार्केट प्रोवाइड कराया जाएगा और क्रेडिट फैसिलिटीज़ भी दी जाएगी। सिडबी के बारे में तो आप जानते हैं, हेडक्वार्टर्स लखनऊ है। स्थापना दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे को हुई थी। चेयरमैन एंड एमडी हैं Siva Subramaniam Raman. Sultan Ahmed Al Jaber has been named as president of the COP28. Which country will host this conference later this year? Sultan Ahmed Al Jaber को COP28 के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। कौन सा देश इस वर्ष के अंत में इस सम्मेलन की मेजबानी करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। तो जानिएगा सुल्तान अहमद अल अबेर अल जबेर कौन है ये? ये Abu Dhabi National Oil Company ADNOC के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। तो इन्हें COP28 climate conference का प्रेसिडेंट बनाया गया है। तो ये कॉन्फ्रेंस COP28 कौन होस्ट कर रहा है? यूनाइटेड अरब अमीरात, दुबई में, इस साल के अंत में। तो यूएई के बारे में आप सभी जानते हैं, एक ओपेक सदस्य है, मेजर ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन है, और ये अपने इस अरब रीजन में सेकंड कंट्री होगा जो कि इस सीओपी को ऑर्गेनाइज कर रहा है। इससे पहले इजिप्ट कर चुका है लास्ट ईयर हमने देखा 2022 में, और ये जो COP28 होगी अब ये 30 नवंबर से 12 दिसंबर 2023 के बीच होगी। आपको बता दें यूएई जो कि फर्स्ट कंट्री अरब रीजन में जिसने 2015 पेरिस एग्रीमेंट को रेटिफाई किया है, इसने अभी कमिटमेंट किया है कि हम 2050 तक नेट जीरो एमिशन अचीव करेंगे। आपको जानना चाहिए first UN climate change conference यानी कि कॉन्फ्रेंस यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज COP, COP की फुल फॉर्म होती है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। तो ये जो पहली हुई थी एडिशन ये 1995 में बर्लिन जर्मनी में हुआ था। Union Minister for Labour and Employment Bhupendra Yadav inaugurated Regional Office of Employees Provident Fund Organisation at Alwar. केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने अलवर में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है। सही आंसर ऑप्शन ए होता है। तो देखिए Union Minister for Labour and Employment, Forest, Environment and Climate Change Bhupendra Yadav, इन्होंने ईपीएफओ यानी कि एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो रीजनल ऑफिस है उसे इनॉग्रेट किया है अलवर राजस्थान में। आपको भी जानना चाहिए सेंट्रल प्रोविडेंट फंड कमिश्नर है, इनका नाम नीलम स्वामी राव है।
REC signed MOU with which state government for multiple projects worth rupees 98,853। REC ने किस राज्य सरकार के साथ अट्ठानवे हज़ार आठ सौ तिरपन रुपये की कई परियोजनाओं के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश है। तो जाने का महारत्न सीपीएसयू है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर यूनिट है आरईसी। तो इसने एक नॉन बाइंडिंग एमओयू साइन किए हैं उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के साथ, जिसके तहत जो उत्तर प्रदेश सरकार के वेरियस प्रोजेक्ट्स हैं अट्ठानवे हज़ार आठ सौ तिरपन रुपीज़ के, तो उन प्रोजेक्ट्स को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराएगा आरईसी। ठीक है, तो यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट्स की जो आजकल मीटिंग्स चल रही हैं उनके तहत ये एमओयू साइन किए गए हैं। साथ ही MP global investor summit 2023 Indore के दौरान आरईसी ने एमपी पावर मैनेजमेंट कंपनी के साथ भी नॉन बाइंडिंग एमओयू साइन किए हैं, जिसमें पंद्रह हज़ार छियासी करोड़ रुपए की फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराएगा। किस लिए? For upcoming Sarani and Amarkantak thermal power projects. REC की अगर हम बात करें, पहले इसे रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन के नाम से जाना जाता था। ये पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन की सब्सिडरी है under union power ministry. Which has become the first state to implement a policy to control blindness. अंधेपन को नियंत्रित करने के लिए नीति लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? सही आंसर ऑप्शन सी राजस्थान है। तो जानेगा राजस्थान फर्स्ट स्टेट बन गया है जिसने ब्लाइंडनेस, जो ब्लाइंडनेस होती है ना उसको कंट्रोल करने के लिए पॉलिसी बनाई है। तो ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? राइट टू साइट इंश्योर करना, यानी कि सभी देख पाएँ, थोड़ा बहुत भी देख पाएँ, तो इस राइट को इंश्योर करना। तो आपको जानना चाहिए स्टेट में ये मैसिव ड्राइव चलने वाली है जिसमें ब्लाइंड ब्लाइंडनेस का जो रेट है उसको रिड्यूस किया जाएगा। तो इसमें बताया गया है जो प्रेवलेंस रेट है ब्लाइंडनेस का राज्य में वह 1.1% है 2020 में, और इसे 0.3% लाया जाएगा। राजस्थान के बारे में जानते हैं, गवर्नर कलराज मिश्र हैं, कैपिटल जयपुर है, चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत हैं। ISC and which company have developed models that can speed up screening of antimicrobials. ISC और किस कंपनी ने ऐसे मॉडल विकसित किए हैं जो रोगाणुरोधी की स्क्रीनिंग को तेज कर सकते हैं? सही आंसर ऑप्शन बी यूनिलीवर। तो देखिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ने कहा है कि हम हमारे रिसर्चर्स ने और यूनिलीवर इन्होंने मिलकर बैक्टीरिया सेल वॉल्स के कुछ ऐसे कंप्यूटेशनल मॉडल्स डेवलप किए हैं जिनके तहत जो एंटी माइक्रोबियल्स हैं उनकी स्क्रीनिंग काफ़ी फास्टली हो जाती है। एंटी माइक्रोबियल्स के बारे में आपको जानना चाहिए, मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि डिजीज़ कॉजिंग बैक्टीरिया को किल करते हैं। यूनिवर्सल के बारे में आप जानते हैं, British multinational consumer goods company, headquarters London England में है।
Which state government has notified extension of 100% road tax exemption for electric vehicles till 2025? किस राज्य सरकार ने 2025 तक इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए 100% सड़क कर छूट के विस्तार को अधिसूचित किया है? सही आंसर ऑप्शन सी तमिलनाडु है। तो देखिएगा तमिलनाडु गवर्नमेंट ने ऑर्डर नोटिफाई किया है जिसमें कहा है कि जो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनको 100% मोटर व्हीकल टैक्स एग्जम्पशन दिया जा रहा है। तो ये जो एग्जम्पशन है ये उन्हीं बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स को ये दिया जाएगा जो 1 जनवरी 2023 से 31 दिसंबर 2025 तक का जिनका रजिस्ट्रेशन है। आपको बता दें इससे पहले भी 100% रोड टैक्स एग्जम्पशन पीरियड चलता आ रहा है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए राज्य में, ये 31 दिसंबर 2022 को खत्म हो गया था, तो फिर से रिन्यू किया है। तमिलनाडु की बात करते हैं तो गवर्नर आर एन रवि है, कैपिटल चेन्नई है, चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन है। Kamdhenu Group has roped in which firm to finalize equity partner for 2000 crore rupees infusion in paints business. Kamdhenu समूह ने पेंट कारोबार में 200 करोड़ रुपए के निवेश के लिए किस फर्म के साथ इक्विटी पार्टनर को अंतिम रूप दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है ई वाई। तो जानिएगा गुरुग्राम बेस्ड कामधेनु ग्रुप, इन्होंने कंसल्टिंग फर्म ई वाई यानी कि अर्न्स्ट एंड यंग, इनको रोप्ड इन किया है ताकि इन्वेस्टर्स को लाया जा सके, 200 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में हो सके, तो ई वाई इसकी सहायता करेगा। ई वाई की बात करें, हेडक्वार्टर्स लंदन इंग्लैंड में पूछ लिया जाता है हेडक्वार्टर्स, और डेलॉइट, के पी एम जी और प्राइस वाटर हाउस कूपर्स पी डब्ल्यू सी के साथ मिलकर ये जो चारों फर्म हैं ये बिग फोर अकाउंटिंग फर्म्स में शामिल हैं। Which company announced signing an MOU with Norway's H2 Carrier AS to develop floating green ammonia project? किस कंपनी ने फ्लोटिंग ग्रीन एमोनिया परियोजना को विकसित करने के लिए नॉर्वे के H2 कैरियर AS के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है एल एन टी। तो देखिए लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड, इन्होंने एमओयू साइन किया है नॉर्वे की H2 कैरियर AS के साथ, किस लिए? To develop floating green ammonia project, floating green ammonia project develop करने के लिए, ताकि ग्लोबल इकोनॉमी को डीकार्बोनाइज किया जा सके। तो एल एन टी क्या होगा? ये जो नॉर्वे की कंपनी H2 कैरियर AS, इसके साथ कंस्ट्रक्शन पार्टनर होगा, ये बना कर देगा ये पूरा पूरा जो पूरा सेटअप है। Which cricketer slammed the fastest one day international 150 runs in India? किस क्रिकेटर ने भारत में सबसे तेज एक दिवसीय 150 रन बनाए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन है विराट कोहली।
तो जानेगा भारत ने श्रीलंका को हरा दिया है तीसरे वनडे इंटरनेशनल में तिरुवनंतपुरम केरल में 317 रन से, और ये भारत की रन के हिसाब से बिगेस्ट एवर विक्ट्री रही है वन इंटरनेशनल क्रिकेट के इतिहास में। इसी के साथ भारत ने श्रीलंका को 3-0 से वाइट वॉश कर दिया है। अब बात करते हैं विराट कोहली की। इन्होंने 110 बॉलों पर एक रन मारे हैं श्रीलंका के खिलाफ खेलते हुए थर्ड वनडे इंटरनेशनल में, और ये इनका highest one day international score है भारतीय ज़मीन पर। कोहली के नाम अब मोस्ट ओडीआई हंड्रेड्स भी हो गए हैं होम पर, घरेलू मैदानों पर 21 हो गए हैं। और आपको बता दें फास्टेस्ट ओडीआई सेंचुरी इन्होंने मारी है और सबसे ज़्यादा सेंचुरी किसी एक कंट्री के खिलाफ भी इनकी है, श्रीलंका के खिलाफ 10 है। अच्छा, फास्टेस्ट 150 रन इन्होंने स्कोर किए हैं, केवल 106 बॉल्स इन्होंने यूज़ की। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था ये ऑस्ट्रेलिया के जॉर्ज बेली के पास था, उन्होंने 109 डिलीवरीज ली थी। Player of the match Virat Kohli रहे, player of the series Virat Kohli रहे। ये पूछ लिया जाता है कि हाल ही में जो श्रृंखला हुई थी उसमें प्लेयर ऑफ सीरीज कौन थे, या फिर आ, हाँ प्लेयर ऑफ सीरीज ही पूछते हैं कि कौन थे।
Who has been appointed as the next chief economist of the Organisation for Economic Cooperation and Development OECD? आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के अगले मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है क्लेयर लोम्बार्डली। आपको जानना चाहिए UK treasury official Clare Lombardelli, इन्हें नेक्स्ट चीफ इकोनॉमिस्ट अपॉइंट किया गया है Organisation for Economic Cooperation and Development यानी कि OECD का, और इनका कार्यकाल 2 मई 2023 से शुरू होने वाला है। ये फ्रांस के लॉरेंस बून को रिप्लेस करने वाली है। साथ ही मनल कॉर्बिन, इन्हें next director of the OECD Centre for Tax Policy and Administration appoint किया गया है। इनका कार्यकाल 3 अप्रैल 2023 से शुरू होगा। आपको यहाँ OECD के बारे में जानना चाहिए, एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 38 मेंबर कंट्रीज़ हैं। इस स्थापना इसकी 1961 में हुई थी और ये यूनाइटेड नेशंस में ऑब्जर्वर का स्टेटस इसको प्राप्त है और इसका हेडक्वार्टर्स पेरिस फ्रांस में है। Google paid a special tribute to which Indian Olympian through its doodle recently. Google ने हाल ही में अपने डूडल के माध्यम से किस भारतीय ओलंपियन को विशेष श्रद्धांजलि दी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा कसाबा दादा साहेब जाधव, के डी जाधव भी इनको बोलते हैं। चलिए जानते हैं। देखिए गूगल डूडल ने
कसाबा दादा साहेब जाधव यानी कि के डी जाधव, इनको श्रद्धांजलि दी है जनवरी 15 को, क्योंकि 15 जनवरी को इनका नाइन्टी सेवन्थ बर्थ एनिवर्सरी रही थी। आपको बता दें जो ये के डी जाधव है इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट इंडिविजुअल ओलंपिक मेडलिस्ट रहे हैं। इनसे भी संबंधित क्वेश्चन पूछ लिया जाता है यही कि इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले इंडिविजुअल ओलंपिक मेडलिस्ट कौन रहे थे। आपको बताते हैं जो जाधव जी हैं, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था 1952 हेलसिंकी ओलंपिक्स में और जापानीज सोहाची इसी से ये हार गए थे। इनके बारे में अगर हम बात करें तो इनका जो जन्म है वो 1926 में हुआ था गोलेश्वर महाराष्ट्र में। 1948 ओलंपिक्स में भी इन्होंने हालांकि कम्पीट किया था, लेकिन मैट पर जो इनका एक्सपीरियंस है वो अच्छा नहीं था, इस वजह से ये सिक्स्थ पोजीशन पर रहे थे। 2001 में मरणोपरांत इनको अर्जुना अवार्ड दिया गया। 2010 में इंडियन गवर्नमेंट ने रेसलिंग स्टेडियम है एक जिसका नाम है Indira Gandhi sports complex New Delhi, उसको जाधव के नाम पर रख दिया था। अब इसे के डी जाधव इंडोर हॉल बोला जाता है। मतलब इंदिरा गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में एक रेसलिंग स्टेडियम है, उसका नाम के डी जाधव इंडोर हॉल रख दिया था। What is the theme for World Economic Forum annual meeting in 2023? 2023 में विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक का विषय क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, cooperation in a fragmented world. जानेगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF, ये एक इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, कॉलोनी स्विट्ज़रलैंड में स्थित है और आपको जानना चाहिए ये अपनी एनुअल मीटिंग्स के लिए जानी जाती है जो कि जनवरी महीने के एंड में दावोस में होती है। दावोस एक टाउन है और कहाँ पर है? स्विट्ज़रलैंड में, जो अल्पाइन जो रीजन है, है ना, वहाँ पर ये लोकेटेड है। इस बार 2023 में इसका जो थीम है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो मीटिंग हो रही है, यह है cooperation in a fragmented world. काफ़ी महत्वपूर्ण है इसका थीम, याद रखिएगा। तो जो भी इकोनॉमी से संबंधित जो प्रॉब्लम्स हैं, जो इश्यूज हैं, उनके बारे में यहाँ पर चर्चा की जाती है। अलग अलग देशों से रिप्रेजेंटेटिव इसमें शामिल होते हैं। तो थीम याद रखिएगा, cooperation in a fragmented world. अच्छा, ये जो एनुअल मीटिंग है दावोस स्विट्जरलैंड में हो रही है 16 से 20 जनवरी के बीच में। अगर हम बात करें इस मीटिंग के रूट की, तो जो ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है 1971 की बात है, जब इसके फाउंडर क्लाउस स्वाब, इन्होंने यूरोपियन कंपनीज के जो एग्जीक्यूटिव्स हैं उनको इनवाइट किया यहाँ पर दावोस में कि आप आइए और कुछ इकोनॉमी संबंधित डिस्कस करते हैं। WEF के बारे में अगर हम बात करें, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन क्लाउस स्वाब रहे हैं और प्रेसिडेंट हैं बॉर्ज ब्रेंडे।
When is the national startup day celebrated? राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है जनवरी 16। जानेगा 15 जनवरी 2022 को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अनाउंस किया था कि हम नेशनल स्टार्टअप डे मनाएंगे 16 जनवरी से, और उसी बार जो है हमने फर्स्ट नेशनल स्टार्टअप डे अपना मनाया था। आपको बता दें 16 जनवरी 2016 को स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया था। किसके द्वारा? Department for industrial policy and promotion DPIIT के द्वारा। और जो ये नेशनल स्टार्टअप डे, इसी को मार्क करने के लिए जो ये department for promotion of industry and internal trade है, इसने 10 से 16 जनवरी के बीच इस बार स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक भी ऑर्गेनाइज किया है। इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, कुछ दिन पहले भी हम पढ़ चुके हैं इसके बारे में, फिर से आपको बता रहा हूँ। As per the world of statistics, which actor has been named as the fourth richest actor in the world? World of statistics के अनुसार किस अभिनेता को दुनिया के चौथे सबसे अमीर अभिनेता के रूप में नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है शाहरुख खान। तो जानेगा वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अनुसार जो शाहरुख खान है, इनकी जो नेटवर्थ है ये 627 मिलियन रुपीज़ है या फिर 770 मिलियन यूएस डॉलर, और ये एशिया के रिचेस्ट एक्टर हैं और पूरे वर्ल्ड में ये फोर्थ रिचेस्ट एक्टर हैं। और सबसे रिचेस्ट कौन है? ये हैं Jerry Seinfeld, one billion US dollar की संपत्ति है। साथ ही जो टाइलर पेरी है इनकी भी वन बिलियन यूएस डॉलर की संपत्ति है। फिर तीसरे नंबर पर ड्वेन जॉनसन है, इनकी संपत्ति है 64 बिलियन रुपीज़ या 800 मिलियन यूएस डॉलर। तो इस तरह से आप ये लिस्ट देख सकते हैं, वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स के द्वारा जारी की गई है। चौथे नंबर पर शाहरुख खान है। When is the army day celebrated? सेना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा जनवरी 15। तो जानेगा जो भारत है ये मतलब हम लोग 15 जनवरी को आर्मी डे सेलिब्रेट करते हैं हर साल। क्यों? हमारे जो first Indian commander in chief of the Indian army रहे हैं फील्ड मार्शल के एम करियप्पा, तो इनकी जो अचीवमेंट्स हैं इनको कमेमोरेट किया जाता है, इनको याद किया जाता है। उसी उपलक्ष्य में 15 जनवरी को हम आर्मी डे मनाते हैं। आपको बता दें इंडियन आर्मी की स्थापना ब्रिटिश रूल के तहत 1 अप्रैल उन्नीस अट्ठारह सौ पचानवे को हुई थी, 1895 में हुई थी। तब इसे इंडियन, ब्रिटिश इंडियन आर्मी कहा जाता था। और भारत को जब आज़ादी मिली 1947 में, उसके बाद 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हमारे देश को फर्स्ट इंडियन चीफ मिले थे लेफ्टिनेंट जनरल के एम करियप्पा। इन्होंने commander in chief of the Indian army के की कार्यभार संभाला 1949 में, और किससे ये कार्यभार इन्होंने संभाला? जनरल फ्रांसिस बचर से, जो कि last British commander in chief थे इंडिया के। तो ये भी फैक्ट आप याद रखिएगा। अच्छा, अब तक केवल दो ही आर्मी ऑफिसर्स हुए हैं जो, जो कि 5 स्टार रैंक पर रहे फील्ड मार्शल के तौर पर। एक तो यही है के एम करियप्पा और दूसरे फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ। अच्छा, for the first time since 1949, आपको बता दें उन्नीस सौ उनचास के बाद से पहली बार जो इस बार आर्मी डे मनाया जा रहा है, सेवेंटी फिफ्थ आर्मी डे है, ये दिल्ली से बाहर मनाया गया है, मतलब जो मेन इवेंट है। तो कहाँ पर हुआ ये? बेंगलुरु में हुआ है, सदर्न आर्मी कमांड के तहत। तो ये याद रखिएगा। Which district of Kerala declared as the first constitution literate district of India? Kerala के किस जिले को भारत का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है कोलम। तो जानेगा कोलम इंडिया का first constitution literate district officially declared कर दिया गया है, जो यहाँ के केरल के सीएम है इनके द्वारा। आपको जानना चाहिए यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेसी कैंपेन चलाया गया था Kollam district panchayat, district planning committee और Kerala institute of local administration के द्वारा। तो इस कैंपेन के तहत लगभग 16.3 लाख लोग जो इस डिस्ट्रिक्ट में हैं और 10 साल से ज़्यादा के हैं, उनको कॉन्स्टिट्यूशन के वेरियस एस्पेक्ट्स के बारे में बताया गया। जिन लोगों द्वारा बताया गया उन्हें सीनेटर्स नाम दिया गया, लगभग 2200 ट्रेनर्स द्वारा बताया गया। Dot fest festival has been organised in which Indian state? Dot fest महोत्सव किस भारतीय राज्य में आयोजित किया गया है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए रहने वाला है, उड़ीसा। तो जानेगा उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक, इन्होंने डॉट फेस्ट जो कि एक ग्रैंड कल्चर एक्स्ट्रावेगेंजा है, इसको इनोग्रेट किया है। तो इसमें केवल इतना ही आपको जानना है, कहाँ पर हुआ डॉट फेस्ट? उड़ीसा में। ऐसा कुछ थीम वगैरह नहीं रहा या फिर कोई स्पेशल इवेंट नहीं रहा इसमें। वो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप शुरू हुआ है ना, तो उसकी वजह से ये इवेंट हुआ। Which institution has released the global risk report 2023? किस संस्था ने वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023 जारी की है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन बी रहेगा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। तो जानेगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF, इसने ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2023 को पब्लिश किया है। इस रिपोर्ट की अगर समरी की बात करें तो इसमें मेजर ग्लोबल रिस्क जो इन्होंने बताए, एक, एक तो ये बताया कि अगले दो साल में cost of living, natural disasters और extreme weather events, geo economic confrontation, ये काफ़ी हावी रहने वाले हैं। दूसरा बताया ना अगले दस सालों में failure to mitigate climate change, biodiversity loss and ecosystem collapse, ये मेजर इश्यूज रहने वाले हैं। भारत के बारे में इन्होंने बताया digital inequality, geopolitical confrontation for resources, rising cost of living, debt crisis, natural disasters and extreme weather events, ये यहाँ पर सर्वोपरि रहने वाले हैं।
Which movie won the Critics Choice Awards 2023 for best foreign language film? किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म के लिए क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 जीता है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए रहने वाला है, आर आर आर। तो जाने का twenty eighth critics choice awards ये लॉस एंजल्स कैलिफोर्निया में डिस्ट्रीब्यूट किए गए और फिल्म मेकर राजमौली की जो मूवी है आर आर आर, इसे critics choice award for best foreign language film मिला। साथ ही best song for Naatu Naatu भी इसको मिला है। जेफ ब्रिजेस इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। वहीं जनरे मोनोय इनको सी हर अवार्ड दिया गया है। बेस्ट पिक्चर मिला है every everything everywhere all at once को। Best comedy series Abbott Elementary, इस तरह से best drama series Better Call Saul, best limited series The Dropout, best movie made for television Weird. Geospatial hackathon is being organised by. Geospatial hackathon का आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है? ऑप्शन है triple I T Hyderabad, Survey of India, Microsoft India या ऑल ऑफ द अबव। तो सही आंसर ऑप्शन डी है, ऑल ऑफ द अबव. तो जानेगा डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन्होंने जियो स्पेशल हैकाथॉन को दिल्ली में लॉन्च किया है। इसका मकसद यही है जो इंडिया का जियो स्पेशल इकोसिस्टम है उसमें इनोवेशन और स्टार्टअप्स को प्रमोट करना। आपको जानना चाहिए इसमें पब्लिक और प्राइवेट जियो स्पेशल सेक्टर जो है उसको भी प्रमोट करने की बात की जा रही है और इसे लॉन्च किया है Survey of India, Ministry of Science and Technology, triple I T Hyderabad और माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के द्वारा। और टू सेट्स ऑफ चैलेंजेस इसमें रहने वाले हैं इस इवेंट में, रिसर्च चैलेंज और दूसरा startup challenge. Which shipyard has delivered Indian coast guard ship Kamla Devi? किस शिपयार्ड ने भारतीय तटरक्षक जहाज कमला देवी को डिलीवर किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, गार्डन रीच शिप बिल्डर्स। तो जानिएगा Indian coast guard ship Kamla Devi जो कि एक फास्ट पेट्रोल वेसल है, इसे डिज़ाइन किया है, बिल्ड किया है, डिलीवर किया गया है Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited के द्वारा। किसे दिया गया? इंडियन कोस्ट गार्ड को। तो इंडियन कोस्ट गार्ड ने हाल ही में इस फास्ट पेट्रोल वेसल को कोलकाता वेस्ट बंगाल में कमीशन किया है। आपको बता दें ये जो पूरी सीरीज रहने वाली है फास्ट पेट्रोल वेसल की, जिसे Garden Reach Ship Builders and Engineers बना रहे हैं, ये इसका फिफ्थ और लास्ट वेसल है। ICGS Kamla Devi 48.9 metres long है, 7.5 मीटर्स वाइड है, डिस्प्लेसमेंट 308 टन्स है। साथ ही आपको एक और Current Affairs इसी से संबंधित देखना चाहिए, जो Garden Reach Ship Builders and Engineers हैं, इन्होंने एम वी मालिशा, ये एक तरह का passenger cum cargo ocean going ferry है, इसको बनाया इन्होंने जी आर एस सी ने ही। किसके लिए, किसको दिया गया है? और ये रिपब्लिक ऑफ गयाना को दिया गया है। तो पहली बार किसी डिफेंस पब्लिक सेक्टर शिपयार्ड ने किसी लैटिन अमेरिकन कंट्री के लिए ये शिप बनाई है।
When was the Womaniya initiative launched? Womaniya पहल कब शुरू की गई थी? सही आंसर ऑप्शन डी है 2019। तो जानिएगा हाल ही में Womaniya on government e market place, इसकी जो सक्सेस है उसको मनाया गया न्यू दिल्ली में। आपको बता दें 1,44,000 से ज़्यादा उद्यम verified women micro small enterprises जो हैं रजिस्टर्ड हैं, इन्हें बोला जाता है वोमनिया। तो वोमनिया इनिशिएटिव 2019 में लॉन्च किया गया था। इसका मकसद यही है ई मार्केट प्लेस पर जो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं वो अपना जो प्रोडक्ट्स हैं उनको डायरेक्टली गवर्नमेंट बायर्स को बेच सकें, इंटरमीडिएटरीज को जो है हटाकर। Which app or portal won Digital Impact Award 2023 in Governance and Administrative Reforms category? किस ऐप या पोर्टल ने शासन और प्रशासनिक सुधार श्रेणी में डिजिटल इम्पैक्ट अवार्ड 2023 जीता है? सही आंसर ऑप्शन बी है जीएसटी पोर्टल। तो जानेगा डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर्स एसोसिएशन ने DNPA digital impact awards 2023 को अनाउंस किए हैं। ये अवार्ड बेसिकली उन सभी डिजिटल टेक्नोलॉजी इनोवेशंस को दिए जा रहे हैं जिन्होंने भारत में सिटीजन्स की जो ज़िंदगी है और उसको आसान बनाया है। ये सभी अवार्ड्स हैं। इसमें आप देख सकते हैं best use of digital media for human resource development and education ये दीक्षा को दिया गया है। Best use of digital media for health CoWIN app को दिया गया है। Best use of digital media for financial reforms Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. नीचे आएंगे best use of digital media for governance and administrative reforms GST portal. Last में देखें best use of digital media for ease of living DigiLocker. तो ये सभी आप पढ़ सकते हैं। Which Indian tennis player won the Bangkok Open title? किस भारतीय टेनिस जोड़ी ने बैंकॉक ओपन का खिताब जीता? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा यूकी भांबरी एंड साकेत माइनेनी। तो टेनिस की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो यूकी भांबरी और साकेत ये दोनों ही की जोड़ी जो है भारतीय जोड़ी, इन्होंने बैंके, बैंकॉक ओपन टाइटल जीत लिया है। किसे हराया है? क्रिस्टोफर रोंगैट और अकीरा सेंटिनल को। तो ये इंडोनेशियन ऑस्ट्रेलियन जोड़ी है, क्रिस्टोफर इंडोनेशिया से हैं और अकीरा ऑस्ट्रेलिया से, इन्हें हराया है इन्होंने भारतीय जोड़ी ने। As per Ecowrap report, India's retail inflation expected to come down to what percent by March 2023? एक और ऐप की रिपोर्ट के अनुसार भारतीय खुदरा मुद्रास्फीति मार्च 2023 तक कितने प्रतिशत तक कम होने की उम्मीद है? सही आंसर ऑप्शन ए है 5%, ऑप्शन ए। जानिएगा यहाँ पर एक एसबीआई रिसर्च ने अपने एक और ऐप रिपोर्ट में कहा है कि इंडिया की जो रिटेल इन्फ्लेशन रेट है, जो कि कम, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेस पर हम बता रहे हैं, वो आरबीआई का जो कंफर्ट जोन है सिक्स परसेंट था, सिक्स परसेंट का, उससे नीचे रहने वाली है और मार्च 2023 तक 5% हो जाएगी, ऐसा कहा है एसबीआई रिसर्च ने अपनी इकोरैप रिपोर्ट में। आपको जानना चाहिए रिटेल इन्फ्लेशन जो दिसंबर के महीने में रही ये 5.72% रही। जनवरी से मार्च 2023 तक जो एवरेज रिटेल इन्फ्लेशन है ये 4.7% रहने की उम्मीद है। रिटेल इन्फ्लेशन 5.88% रही थी नवंबर में, जबकि अक्टूबर में 6.77% रही थी। Which of the following has extended Which of the following has entered into a partnership with Kolkata-based VFS Capital to extend loans to the MSME sector? निम्नलिखित में से किसने एमएसएमई क्षेत्र को ऋण देने के लिए कोलकाता स्थित VFS कैपिटल के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा यहाँ सिडबी। तो जानेगा small industries development bank of India यानी कि सिडबी ने यहाँ पर पार्टनरशिप की है Kolkata based micro finance institutions VFS Capital के साथ, जिसमें एमएसएमई सेक्टर को लोन दिया जाएगा VFS कैपिटल के द्वारा। तो 5 लाख रुपए तक का लोन ये देगा 13% इंटरेस्ट रेट पर एनम के बेसिस पर। हाल ही में हमने भी देखा था कि सिडबी ने एम के साथ भी पार्टनरशिप की है, किस लिए? जो बंगाल में विमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको सपोर्ट करने के लिए। Which firm has signed a 26,000 crore rupees contract with Indian Railways to supply electric locomotives? किस फर्म ने इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव की आपूर्ति के लिए भारतीय रेलवे के साथ 26,000 करोड़ के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन बी है सीमेंस। तो जानेगा जर्मन इंजीनियरिंग कंपनी है सीमेंस, इन्होंने 26,000 करोड़ रुपए का एग्रीमेंट साइन किया है इंडियन रेलवेज के साथ, जिसके तहत ये इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स प्रोवाइड कराएगा रेलवे को फ्रेट मूवमेंट के लिए। तो 1200 electric locomotives of high capacity 9000 horse power provide कराएगा सीमेंस इंडियन रेलवेज को। Which agency has received a work order worth rupees 170.11 crore from the Puducherry government for smart city project? किस एजेंसी को स्मार्ट सिटी परियोजना के लिए पुडुचेरी सरकार से एक सौ सत्तर दशमलव एक एक करोड़ रुपए का कार्य आदेश प्राप्त हुआ है? सही आंसर ऑप्शन डी है रेलटेल। तो जानिएगा इंडियन रेलवेज की जो हॉली ओन्ड सब्सिडरी है RailTel corporation of India limited, इन्हें एक सौ सत्तर दशमलव एक एक करोड़ रुपए का ऑर्डर प्राप्त हुआ है पुडुचेरी गवर्नमेंट की ओर से, जिसके तहत ये क्या करेंगे? To design, develop, supply, install, test, commission and operations and maintenance of the integrated command control centre and other associate activities of the smart city. तो स्मार्ट सिटीज के लिए जो भी इंटीग्रेटेड कमांड कंट्रोल सेंटर है उसकी मेंटेनेंस, ऑपरेशन, इसका जिम्मा दिया गया है इसे। आपको रेलटेल के बारे में जानना चाहिए, broadband and VPN services provide कराती है, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में, और संजय कुमार इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं।
Whereas the European Union launched its first mainland satellite launch port. यूरोपीय संघ ने अपना पहला मुख्य भूमि उपग्रह प्रक्षेपण बंदरगाह कहाँ लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, आर्कटिक स्वीडन में, ऑप्शन डी। तो जानेगा यूरोपियन यूनियन ने जो एक new launch pad, satellite launch pad launch किया है आर्कटिक स्वीडन में, सिंपली कहेंगे स्वीडन में लॉन्च किया है। तो ये न्यू फैसिलिटी कहाँ पर है? एशरेंज स्पेस सेंटर जो कि किरुना सिटी के पास है, यहाँ पर लॉन्च किया है। अच्छा, अब ये जो नया लॉन्च पैड लॉन्च किया गया है, अब ये पढ़िएगा आप, देखिए पूरा paragraph. The new facility at Esrange space centre near the city of Kiruna should complement the European Union's current launching capabilities in French Guiana. तो फ्रेंच गयाना में है अभी यूरोपियन यूनियन की जो फैसिलिटी है ये, अब दूसरी कहाँ खोल दी है? आर्कटिक स्वीडन में। तो क्या लिखा है यहाँ पर? कॉम्प्लीमेंट है ना, ये जो पहली फैसिलिटी है दूसरी फैसिलिटी को कॉम्प्लीमेंट करेगा। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, यूरोप का जो largest deposit of rare earth है, रेयर अर्थ मेटल्स जो होते हैं ना, वो मिला है कहाँ पर? स्वीडन में। तो यूरोपीय यूरोप में नहीं पाया जाता रेयर अर्थ, चाइना पर डिपेंड रहते हैं 98%। और चाइना की जो इकोनॉमी है वो इसलिए बूम करती है क्योंकि चाइना, ज़्यादातर फैक्टर यही है कि चाइना में रेयर अर्थ जो मटेरियल है वो काफ़ी पाया जाता है। ठीक है, रेयर अर्थ क्या होते हैं? एक ग्रुप ऑफ 17 एलिमेंट्स होते हैं, ये आपको जानना चाहिए। क्वेश्चन बन जाता है यहाँ से, वैसे एग्जाम्स में जो स्टेट टाइप एग्जाम होते हैं वहाँ पर पूछ लिया जाता है। अच्छा, मैंने आपको बताया ना यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट, ये देखिए दूसरे पैराग्राफ में क्या है, the new facility at Esrange space centre near the city of Kiruna should complement the first one, जो कि फ्रेंच गयाना में है। तो आप यहाँ पर ये जान लीजिए, देखिए दो शब्द होते हैं कॉम्प्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट। एक में तो आता है C O M P L I और दूसरे में आता है C O M P L E. तो पहला कॉम्प्लीमेंट तो आप जानते हैं, किसी को कॉम्प्लीमेंट देना, किसी ने अच्छा कार्य किया उसकी तारीफ करना। दूसरा कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, आई के बदले ई लग जाता है, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट। तो इसका मतलब आप में से कुछ जानते होंगे, कुछ नहीं जानते होंगे, तो मैं बता देता हूँ क्योंकि यहाँ पर यूज हुआ है। तो देखिए दूसरे कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है किसी, किसी एक चीज़ को दूसरी चीज़ जब पूरी करती है या फिर और उसे अच्छा बना देती है तो उसे बोलते हैं complement, C O M P L E M E N T. अब यहाँ पर आप ये देखिए दूसरे पैराग्राफ में ये लिखिए जो नई फैसिलिटी बनाई गई है ना, ये यूरोपियन यूनियन की जो पहले की फैसिलिटी है फ्रेंच गयाना में, इसको कॉम्प्लीमेंट करेगी, यानी कि इसके, इसके पूरक के तौर पर रहेगी, यानी कि इसके साथ परस्पर जो है आगे बढ़ेगी या फिर इसको पूरा करेगी, है ना, इसको इस ये इसका मतलब हुआ। जैसे आप नीचे देख सकते हैं राइट साइड में कॉम्प्लीमेंट लिखा है ना, ये, ये दो, एक लड़का लड़की बैठे हैं तो लड़का कह रहा है your smile compliments your bright outfit, जो तुम्हारी ब्राइट आउटफिट है उसको जो आपकी स्माइल है वो कॉम्प्लीमेंट कर रही है और अच्छा कर रही है उसको,
फिर लड़की कह रही है वी कॉम्प्लीमेंट ईच अदर, हम एक दूसरे को पूरा करते हैं, ठीक है, और अच्छा बनाते हैं। तो ये मतलब होता है इस कॉम्प्लीमेंट का। और पहला कॉम्प्लीमेंट तो आप जानते ही हैं, प्रशंसा करना।
Who has become the first woman officer to be posted on a foreign assignment at the Border Roads Organisation BRO? सीमा सड़क संगठन में किसी विदेशी असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है सुरभि जगमोला। तो आपको जानना चाहिए कैप्टन सुरभि जगमोला जो कि इंडियन आर्मी की 117 इंजीनियर रेजिमेंट से बिलोंग करती हैं, ये फर्स्ट वुमेन ऑफिसर हैं जिन्हें बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन ने फॉरेन असाइनमेंट पर तैनात किया है। आपको बता दें प्रोजेक्ट दंतक के तहत इन्हें भूटान भेजा जाएगा। बीआरओ के बारे में आप सभी जानते हैं, जो हमारा बॉर्डर्स हैं और जो फ्रेंडली नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ जो हमारा बाउंड्री मिलती है, वहाँ पर रोड नेटवर्क बनाने का और उसे मेंटेन रखने का काम बीआरओ का होता है। आपको बता दें साल 2015 में बीआरओ को पूरी तरह से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में ट्रांसफ़र कर दिया गया था। अच्छा, तीन महिला ऑफिसर काफ़ी चर्चा में रही हाल ही में। एक तो कैप्टन सुरभि हो गई, दूसरी रही हैं अवनी चतुर्वेदी। तो इन्हें जापान भेजा गया है वीर गार्जियन 2023 जो एयरफोर्स एक्सरसाइज है जापान और भारत के बीच में, जो 16 से 26 जनवरी के बीच चल रही है हयाकुरी एयरबेस में। तो यहाँ पर अवनी चतुर्वेदी को भी भेजा गया है। साथ ही शिवा चौहान, ये कौन है? ये बंगाल सपर ऑफिसर फ्रॉम राजस्थान है, कैप्टन शिवा चौहान। तो इंडियन आर्म फोर्सेज ने इन्हें सियाचिन ग्लेशियर, जो कि वर्ल्ड का हाईएस्ट बैटलफील्ड है, यहाँ पर तैनात किया है। तो पहली बार ऐसा हुआ है जब किसी वुमेन ऑफिसर को इस सियाचिन ग्लेशियर पर तैनात किया गया है। अच्छा, आपको ये भी जानना चाहिए, यदि हम highest proportion of women officers की बात करें तो सबसे ज़्यादा इंडियन एयरफोर्स में है 13.69%, उसके बाद इंडियन नेवी में है 6%, उसके बाद इंडियन आर्मी में है 3.97%। तो ये भी एक महत्वपूर्ण फैक्ट है, याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा इंडियन एयरफोर्स में है महिला officer. Which edition of naval exercise Varun between India and France begin? Bharat और फ्रांस के बीच नौसैनिक अभ्यास वरुण का कौन सा संस्करण शुरू हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है ट्वेंटी फर्स्ट। तो आपको जानना चाहिए twenty first edition of the bilateral naval exercise between India and France ये वेस्टर्न सी बोर्ड पर जो है संपन्न हो रही है। वेस्टर्न सी बोर्ड मतलब जो आपका वेस्टर्न कोस्ट है पूरा, गुजरात हो गया, गोवा, महाराष्ट्र और केरल, तमिलनाडु, ये कर्नाटक, तो इस पूरे कोस्ट से होते हुए ये एक्सरसाइज चल रही है। आपको जानना चाहिए भारत और फ्रांस के बीच जो ये नवल एक्सरसाइज है ये 1993 में शुरू हुई थी। उसके बाद साल 2001 में इसका नाम वरुण रख दिया गया था।
इस एडिशन में भारत की ओर से पार्टिसिपेट कर रहे हैं I N S Chennai, I N S Teg और पी एट आई, साथ ही मिग ट्वेंटी नाइन के और इंटीग्रेट इंटीग्रल हेलीकॉप्टर्स, डॉन ड्रोनियर, ये सभी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। Dornier. The first G twenty infrastructure working group meeting under G twenty India presidency concluded in which city? G twenty India presidency के तहत पहली G twenty infrastructure working group की बैठक किस शहर में संपन्न हुई? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए पुणे है। तो आपको जानना चाहिए first G twenty infrastructure working group meeting under G twenty India presidency ये पुणे महाराष्ट्र में संपन्न हुई है। अट्ठारह मेंबर कंट्रीज के सिक्सटी फोर डेलीगेट्स ने इस मीटिंग में पार्टिसिपेट किया है। आठ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से ने भी पार्टिसिपेट किया और आठ गेस्ट कंट्रीज ने भी पार्टिसिपेट किया है। इसका थीम रहा financing cities of tomorrow, inclusive, resilient and sustainable. आपको जानना चाहिए इस मीटिंग को department of economic affairs, ministry of finance, government of India ने होस्ट किया along with Australia and Brazil as the co chair. तो ऑस्ट्रेलिया और ब्राजील के साथ मिलकर जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है इनके द्वारा होस्ट किया गया। Who won men singles Malaysia Open title 2023? पुरुष एकल मलेशिया ओपन खिताब 2023 किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, विक्टर एक्सेलसेन। इनका नाम आप सभी जानते हैं, कंट्री भी याद रखिएगा, कई बार पूछी जाती है। डेनमार्क से हैं ये विक्टर एक्सेलसेन। तो मलेशिया ओपन का जो सिंगल्स टाइटल है वो इन्होंने जीत लिया है। बात बैडमिंटन की हो रही है। जापान के कोदाई नाराओकोआ को इन्होंने हराया है। वहीं अगर महिला एकल खिताब की बात करें इस मलेशिया ओपन में तो जापान की अकेन यामागुची, इन्होंने टाइटल जीता है साउथ कोरिया की एन सियोंग को हराकर। बाकी भी आप देख सकते हैं, मेंस डबल्स ये इंडोनेशिया के प्लेयर्स के पास गया, वुमेन्स डबल्स चाइनीज प्लेयर्स के साथ पास गया और मिक्स डबल्स भी चाइनीज प्लेयर ने जीता है। India and which country have agreed to cooperate in the oil and gas sector? Bharat और किस देश ने तेल और गैस क्षेत्र में सहयोग करने पर सहमति व्यक्त की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है, गोयाना। तो देखिए भारत और गयाना इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है कि हम ऑयल एंड गैस सेक्टर में कोऑपरेट करेंगे, including long term crude purchase from the South American country and investment in its upstream sector. तो जो ये साउथ अमेरिकन कंट्री है गयाना, इसमें इन्वेस्टमेंट और यहाँ से क्रूड ऑयल परचेस करने संबंधित एग्रीमेंट हुआ है। तो हाल ही में जो हमारे ऑयल मिनिस्टर हैं हरदीप सिंह पुरी, ये गयाना के प्रेसिडेंट मोहम्मद इरफान अली से मिले हैं। उसी दौरान ये सभी एग्रीमेंट साइन हुए हैं। एक कॉन्ट्रैक्ट ये भी साइन हुआ है जो गयाना पावर एंड गैस है कंपनी, इसने और इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड ने भी एक एमओयू साइन किया है, जिसके तहत जो गयाना पावर एंड गैस है इसका 300 मेगावाट का जो पावर प्लांट है गयाना में, इसको कंसल्टेंसी सर्विस प्रोवाइड कराएगा इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड।
बात करते हैं गयाना की, तो कैपिटल जॉर्ज टाउन है, करेंसी यहाँ की डॉलर है। M Sreedharan has been appointed as the next ambassador of India to which country? M Sreedharan को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, अजरबैजान। तो जानिएगा एम श्रीधरन, इन्हें भारत का नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया है रिपब्लिक ऑफ अजरबैजान में। इसकी कैपिटल बाकू है, करेंसी अजरबैजानी मनात है मनात है। साथ ही नीलाक्षी साहा सिन्हा, इन्हें भारत का नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है रिपब्लिक ऑफ आर्मेनिया में। आर्मेनिया कैपिटल याद रखिएगा, कई बार पूछी जाती है, येरेवन, करेंसी है ड्रैम। वहीं सीवी जॉर्ज, इनको next ambassador of India appoint किया गया है रिपब्लिक ऑफ मार्शल आइलैंड्स में। इसी कैपिटल से मजूरो दिलाप उलिगा जरातिद और करेंसी है US dollar. The Reserve Bank of India has imposed a monetary penalty of 5 lakh rupees on which city based Citizens Cooperative Bank Limited. भारतीय रिजर्व बैंक ने किस शहर के नागरिक सहकारी बैंक लिमिटेड पर 5 लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी जम्मू है। तो आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जम्मू स्थित the Citizens Cooperative Bank Limited पर 5 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है। किस लिए? For contravention of section 35A and section 36 1A read with section 56 of Banking Regulation Act 1949। साथ ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2 लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है District Cooperative Bank Limited Dehradun Uttarakhand पर। RBI has issued guidelines on acquisition and holding of shares or voting rights in banking companies, allowing promoters to hold what percent of paid up share capital or voting rights of bank after the completion of 15 years from the commencement of business of a banking company. RBI ने बैंकिंग कंपनियों में शेयरों के अधिग्रहण और होल्डिंग या वोटिंग अधिकार पर दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिससे प्रमोटरों को बैंकिंग व्यवसाय शुरू होने के 15 साल पूरे होने के बाद पेड अप शेयर पूंजी या बैंक के वोटर अधिकार का कितना प्रतिशत रखने की अनुमति मिलती है। सही आंसर ऑप्शन सी है 26%। तो देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने acquisition and holding of shares और voting rights in banking companies, इस पर कुछ दिशा निर्देश जारी किए हैं और कहा है जो बैंकिंग कंपनी है जब वो अपना कोई 15 साल का बिजनेस पूरा कर लेती है उसके बाद जो प्रोमोटर्स हैं उनको हम अलाउ कर रहे हैं कि वो 26% of paid up share capital या फिर वोटिंग राइट्स बैंक में होल्ड कर सकते हैं। फिलहाल ये 15% है। साथ ही इन्होंने ये भी बताया है कि जो बैंकिंग कंपनी है इसमें जो नॉन प्रमोटर्स हैं वो कितना एक्वायर कर सकते हैं, उनके लिए 10% ही लिमिटेड है। ठीक है, in case of individuals, non financing institutions, financial institutions, उनके लिए 10% लिमिट है। और 15% किसके लिए? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लिए, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के लिए और गवर्नमेंट के लिए।
और ये जो डायरेक्शंस हैं ये सभी banking companies including local area banks, small finance bank और पेमेंट बैंक्स पर लागू होते हैं। Who bagged the first ever Federal Bank Literary Award 2022? पहला फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड 2022 किसने प्राप्त किया है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए रहने वाला है के वेणु। तो जानेगा नोटेड राइटर है के वेणु, इन्होंने पहला फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड 2022 जीता है अपनी ऑटोबायोग्राफी ओरन्वेषणथिंदे कथा इसके लिए। और ये अवार्ड इन्हें मिला बालागोपाल चंद्रशेखर जो कि फेडरल बैंक में चेयरमैन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं। NTPC Renewable Energy Limited signed an MOU with which state government for collaboration in renewable energy development? NTPC Renewable Energy Limited ने अक्षय ऊर्जा विकास में सहयोग के लिए किस राज्य सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन बी है त्रिपुरा। तो जानेगा NTPC Renewable Energy Limited NTPC REL, इन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा के साथ न्यू दिल्ली में for development of floating and ground mounted based renewable energy projects के लिए। बात करें त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला है, चीफ मिनिस्टर मानिक शाह है, गवर्नर सत्यदेव नारायण आर्य है। Warehousing Development Regulatory Authority WDRA signed an MOU with which bank to facilitate low interest rate loans to farmers? Warehousing Development Regulatory Authority ने किस बैंक के साथ किसानों को कम ब्याज दर के ऋण की सुविधा के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही answer option C State Bank of India है। तो जानिएगा जो फार्मर्स हैं उनको low interest rate loans provide कराने के लिए Warehousing Development Regulatory Authority WDRA ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। तो आपको जानना चाहिए जो नया लोन प्रोडक्ट है जिसका नाम है प्रोड्यूस मार्केटिंग लोन, इसको प्रमोट करने के लिए ये एमओयू साइन किया गया है। इसमें नील प्रोसेसिंग फ़ी है, नो एडिशन एडिशनल कोलेट्रल है और काफ़ी अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट है। As per the RBI, states gross fiscal deficit likely to decline to what percent of GDP in fiscal year 23? RBI के अनुसार राज्यों का सकल राजकोषीय घाटा फिस्कल 23 में जीडीपी के कितने प्रतिशत तक घटने की संभावना है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 3.4%। तो जानिएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसका नाम है State Finances a Study of Budgets of 2022-23। तो इसमें कहा है कि जो राज्यों की फिस्कल हेल्थ है उसमें इम्प्रूवमेंट देखने के लिए मिला है। 2020-21 में काफ़ी बिगड़ गया था मामला पेंडेमिक के कारण, लेकिन अब थोड़ा सुधरता हुआ दिख रहा है। तो ये बताया कि जो इन जो राज्यों का ग्रॉस फिस्कल डेफिसिट है ये जहां 2020-21 में 4.1% ऑफ ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट था, वहीं 2022-23 में 3.4% हो जाया है। तो ये उन्होंने बताया है। साथ ही उन्होंने बताया कि जो स्टेट्स का डेट है वो उनकी जीडीपी का 29.5% तक हो जाएगा 2022-23 में, जबकि 2020-21 में 31.1% था। ठीक है, जो कि जो एन के सिंह कमेटी ने जो बताया था 20% का, उससे कहीं ज़्यादा था और अब भी ज़्यादा ही है 29.5%, जबकि एन के सिंह कमेटी ने 20% बताया हुआ है। Which public sector bank partnered with Garud Aerospace under the Kisan Pushpak scheme? किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने किसान पुष्पक योजना के तहत गरुड़ एरोस्पेस के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही answer option C, Union Bank of India. तो जानेगा चेन्नई का ड्रोन स्टार्टअप है गरुड़ एरोस्पेस। कई Current Affairs हम हाल ही में देख चुके हैं इससे संबंधित। इसने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ पार्टनरशिप की है, जिसमें 150 गरुड़ एग्री किसान ड्रोन्स के लिए लोन प्रोवाइड कराएगा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। किसके तहत? किसान पुष्पक स्कीम के तहत। तो इससे जो फार्मर्स हैं वो डिजिटाइज लैंड रिकॉर्ड ऑपरेशंस कर सकेंगे क्रॉप प्रोडक्शन के लिए और फर्टिलाइजर्स स्प्रे के लिए, केमिकल्स, पेस्टिसाइड्स, इन सब के लिए। बाकी आप जानते हैं गरुड़ एरोस्पेस के फाउंडर एंड जो सीईओ हैं ये अग्निश्वर जयप्रकाश हैं। अच्छा, गरुड़ एरोस्पेस एक और वजह से चर्चा में रहा, इसने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है रैलीज इंडिया लिमिटेड के साथ, जो कि टाटा केमिकल्स की सब्सिडरी है। तो जो रैलीज है ये pesticides and crop nutrients provide कराएगी गरुड़ एरोस्पेस के लिए, क्योंकि अलग अलग राज्यों में अपना पायलट डेमोन्स्ट्रेशन करता है ना, तो उसके लिए छिड़काव के लिए चाहिए होते हैं इनको पेस्टिसाइड वगैरह, क्रॉप न्यूट्रिएंट्स, तो वो प्रोवाइड कराएगा Rallis India limited. Which country will introduce its stamp with Jawaharlal Nehru's portrait on its 75th Independence Day? कौन सा देश अपने 75वें स्वतंत्रता दिवस पर जवाहरलाल नेहरू के चित्र के साथ एक अपनी डाक टिकट जारी करेगा? सही आंसर ऑप्शन सी श्रीलंका है। तो देखिए श्रीलंका का सेवेंटी फिफ्थ नेशनल इंडिपेंडेंस डे होएगा चार अप्रैल, चार फरवरी 2023 को। श्रीलंका ने डिसाइड किया है कि हम एक कमेमोरेटिव स्टाम्प रिलीज करेंगे और उसमें इंडिया के जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर रहे जवाहरलाल नेहरू, उनका पोर्ट्रेट भी शामिल रहेगा। श्रीलंका के बारे में आप जानते हैं, प्रेसिडेंट यहाँ के रनिल विक्रमसिंघे हैं, कैपिटल कोलंबो श्री जयवर्धने कोट्टे है, प्राइम मिनिस्टर दिनेश गुणावर्धना है और करेंसी है श्रीलंकन rupee. What was the wholesale price based inflation in December 2022? दिसंबर 2022 में थोक मूल्य आधारित महंगाई कितनी थी? सही आंसर ऑप्शन ए है 4.95%।
तो जानेगा कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री ने एक डेटा रिलीज़ किया है, उसके तहत ये बताया गया है कि जो होलसेल प्राइस बेस्ड इन्फ्लेशन है डब्ल्यू पी आई दिसंबर 2022 में ये 22 मंथ लो पर पहुंचकर 4.95% हो गई है। आपको बता दें नवंबर में डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन 5.985% थी, वहीं दिसंबर 2021 में 14.27% थी और अक्टूबर के महीने से ही जो डब्ल्यू पी आई है ये डबल डिजिट के अंदर आ गया है। आगे जानते हैं, हाँ अब साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए सी पी आई इन्फ्लेशन है ये दिसंबर में 5.72% रही है। Which of the following has become the first union territory in India to have entirely shifted to digital mode of administration? निम्नलिखित में से कौन सा भारत में प्रशासन के डिजिटल मोड में पूरी तरह से स्थानांतरित होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया? सही answer option D Jammu and Kashmir. तो देखिए गवर्नेंस में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए जम्मू एंड कश्मीर ये फर्स्ट यूनियन टेरिटरी बन गया इंडिया में, जिसने अपना पूरा जो एडमिनिस्ट्रेशन संबंधित वर्क है वो डिजिटल मोड पर शिफ्ट कर दिया है। तो जितने भी गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज हैं वो अब डिजिटल ही हो रहे हैं। बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर की। लेफ्टिनेंट जनरल मनोज सिन्हा है, कैपिटल जम्मू और श्रीनगर है। CEAT Limited's Halol plant has been awarded the Lighthouse certification by which organization? CEAT Limited के हालोल संयंत्र को किस संगठन द्वारा लाइट हाउस प्रमाणन से सम्मान, सम्मानित किया गया? सही answer option C World Economic Forum. तो देखिएगा सीएट लिमिटेड का जो हालोल प्लांट है गुजरात में, इसे लाइट हाउस का सर्टिफिकेशन दिया गया है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। तो ये सर्टिफिकेशन उन मैन्युफैक्चरर्स को दिया जाता है जो फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन टेक्नोलॉजीज को यूज़ करते हैं और फैक्ट्रीज में अपना ट्रांसफॉर्मेशन लाते हैं, वैल्यू चेन्स, बिजनेस मॉडल्स इनको इन्हेंस करते हैं। मैनेजिंग डायरेक्टर हैं सीएट लिमिटेड के Anant Goenka. Which organisation release survival of the richest report? किस एजेंसी ने सबसे धनी की उत्तरजीविता रिपोर्ट जारी की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन है ऑक्सफैम। तो देखिए ऑक्सफैम ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसका टाइटल है सर्वाइवल ऑफ द रिचेस्ट। तो ये इन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो दावोस स्विट्जरलैंड में हो रहा है यहाँ पर रिलीज़ की है। तो इन्होंने बताया कि 2021 में जो टॉप 1% जो लोग हैं हमारे देश में, जो सबसे अमीर हैं 1%, उनके पास हमारे देश की फोर्टीन, फोर्टी पॉइंट फाइव परसेंट वेल्थ है।
जो पूरे देश का चालीस दशमलव पाँच प्रतिशत जो वेल्थ है वो जो टॉप वन प्रतिशत वन परसेंट जो अमीर लोग हैं उनके पास है। ये बताया गया 2022 में नंबर ऑफ बिलियनर्स की संख्या एक सौ छियासठ हो गई, साल 2020 में 102 थी। इसमें ये बताया गया है कि देश की 40 फीसदी से ज़्यादा दौलत का हक देश के एक फीसदी सबसे ज़्यादा अमीरों के पास है। वहीं देश की 50 प्रतिशत जनसंख्या के पास कुल मिलाकर देश की केवल तीन प्रतिशत वेल्थ ही बरकरार है। इसमें भी बताया कि 2022 में जो इंडिया के रिचेस्ट मैन है गौतम अडानी, इनकी जो वेल्थ है ये six forty six percent increase हुई है। वहीं जो कंबाइंड वेल्थ है इंडिया के हंड्रेड रिचेस्ट की, ये six sixty billion US dollar हुई है। इसमें ये बताया कि जो कंट्री का पुअर एंड मिडिल क्लास है सबसे ज़्यादा टैक्स उसी पर लगाया जा रहा है, जो रिच पीपल है उनसे ज़्यादा टैक्स इन पर लग रहा है। ये भी बताया कि जो 64 percent of total goods and services tax जो कंट्री में है ये बॉटम 50 परसेंट ऑफ पॉपुलेशन से आता है, यानी कि जो बॉटम की 50 परसेंट पॉपुलेशन है, सबसे नीचे लेवल की जो पॉपुलेशन है 50 परसेंट, सबसे ज़्यादा जीएसटी वो पे कर रहे हैं, 64 परसेंट जी एस टी वो पे कर रहे हैं, जबकि चार प्रतिशत जो टॉप टेन परसेंट लोग हैं केवल उनके द्वारा आया। तो सबसे ज़्यादा टैक्स कौन भर रहा है? जो सबसे नीचे फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन है वो। ये बताया कि जो रिच पीपल हैं उनको reduced corporate tax, tax exemptions, इनसे काफ़ी फ़ायदा मिल रहा है। ये बताया गया है कि यदि टू परसेंट टैक्स लगाया जाए जो भी इंडिया के बिलियनर्स हैं उनकी पूरी वेल्थ पर, तो ये भारत के लिए काफ़ी अच्छा होगा। यहाँ पर जो बच्चे हैं, जो मेलनरिश्ड पॉपुलेशन है, उनके न्यूट्रिशन को सपोर्ट कर सकता है यदि टू परसेंट टैक्स लगाया जाए। Who has been appointed Herbalife Nutrition India Private Limited as a nutrition sponsor? Herbalife Nutrition India Private Limited को पोषक प्रायोजक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है स्मृति मंधाना। तो देखिए न्यूट्रिशन कंपनी है Herbalife Nutrition India Private Limited, इन्होंने इन, इन्होंने जो भारतीय विमेन क्रिकेटर हैं स्मृति मंधाना, इनको न्यूट्रिशन स्पॉन्सर नियुक्त किया है। एक और चीज़ जानिएगा इसी तरह का, जी इंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेस लिमिटेड ये ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर पार्टनर है DP World International League T twenty की। CBI launched Operation Kanak to investigate corruption in which agency? CBI ने किस एजेंसी में भ्रष्टाचार की जांच के लिए ऑपरेशन कनक शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है एफसीआई। देखिए एफसीआई जो है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, यहाँ पर काफ़ी बड़ी तादाद में करप्शन की जो है रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं। इसी के लिए सीबीआई ने क्रैकडाउन किया है इस करप्शन पर और पंजाब, हरियाणा, दिल्ली में 50 लोकेशंस पर छापेमारी की है, 80 लाख रुपए भी सीज किए हैं।
डीजीएम रैंक ऑफिसर को भी अरेस्ट किया है। ये कालाबाजारी कर रहे थे सामान की। तो इसके लिए सीबीआई ने जो ऑपरेशन नाम दिया है, ये जो पूरी छापेमारी चल रही है, इसका नाम दिया है operation Kanak.
Who has been appointed as the Deputy National Security Adviser of India? Bharat के उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, पंकज कुमार सिंह। आपको जानना चाहिए पंकज कुमार सिंह जो कि फॉर्मर डायरेक्टर जनरल रहे हैं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ के, इन्हें deputy national security adviser of India appoint किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। आपको बता दें 1988 batch Indian police service officer of Rajasthan cadre हैं और अभी 31 दिसंबर 2022 तक ये बीएसएफ के हेड रहे हैं। तो अब इनको डिप्टी एनएसए यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अपॉइंट कर दिया गया है। दो साल का ये कॉन्ट्रैक्ट है। आपको यहाँ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के बारे में जानना चाहिए। जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र होता है ये national security council of India का सीनियर ऑफिशियल होता है और national security policy and international affairs पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया का चीफ एडवाइज़र भी होता है। फिलहाल अजीत डोभाल हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं और यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर वाली रैंक इनके पास है। आपको जानना चाहिए ब्रजेश मिश्रा ये first national security adviser of India थे और ये जो पोस्ट है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की ये 19 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को तब के जो हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे लेट अटल बिहारी वाजपेयी जी, इनके द्वारा क्रिएट की गई थी ये post. Who has become the youngest batter to smash a double hundred in one day international cricket? One day international cricket में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के बल्लेबाज कौन बने हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है शुभमन गिल। तो आपको जानना चाहिए इंडियन ओपनर शुभमन गिल ये यंगेस्ट बैटर बन गए हैं जिन्होंने वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में डबल हंड्रेड लगाई है। तो इनकी एज रही 23 इयर्स एंड 132 डेज। आपको बता दें 145 डिलीवरीज में इन्होंने अपने 200 रन बनाए न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलते हुए। इससे पहले रिकॉर्ड हमने हाल ही में पढ़ा था, ईशान किशन के पास था, 24 साल 145 दिन इनकी एज रही थी तब जब इन्होंने ये डबल सेंचुरी बनाई थी। साथ ही Shubman Gill fastest Indian batter बन गए हैं जिन्होंने ओडीआई क्रिकेट हिस्ट्री में 1000 रन बनाए हैं, सबसे तेज़ी से 1000 रन बनाए हैं, उन इंडियन बैट्समैन में टॉप पर हैं। तो इन्होंने केवल 19 इनिंग्स ली हैं 1000 रनों का आंकड़ा छूने के लिए। इससे पहले जो रिकॉर्ड है ये विराट कोहली और शिखर धवन के पास था, इन्होंने 24 इनिंग्स ईच ली थी। साथ ही आपको जानना चाहिए इसी मैच में रोहित शर्मा ने भी एक रिकॉर्ड क्रिएट किया है। इन्होंने भारतीय धरती पर वनडे नेशनल क्रिकेट में सबसे ज़्यादा सिक्सेस लगाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। तो न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलते हुए इन्होंने जो सिक्स लगाया, अपना जो पहला सिक्स लगाया, तो उसी के साथ ही इनके 74 इनिंग्स में 124 सिक्सेस हो गए हैं भारतीय धरती पर। तो एम एस धोनी के पास रिकॉर्ड था पहले 123 वनडे इंटरनेशनल का, तो अब ये रोहित शर्मा के पास चला गया है।
आपको जानना चाहिए दिसंबर 2022 के लिए इंग्लैंड के हैरी ब्रुक और ऑस्ट्रेलिया की एशले गार्डनर ये ICC players of the month चुनी गई। Which football club won Spanish Super Cup? किस फुटबॉल क्लब ने स्पेनिश सुपर कप जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा बार्सिलोना। तो देखिए बार्सिलोना ने अपना फोर्टीन्थ स्पेनिश सुपर कप जीता है। थ्री वन की विक्ट्री इन्होंने हासिल की रियल मैड्रिड पर। आपको जानना चाहिए जो ये स्पेनिश सुपर कप है 1982 में इसकी स्थापना की गई थी। तब ये टू टीम कंपटीशन था, लेकिन अब इसमें फोर टीम्स खेलती हैं जो कोपा डेल रे और ला लीगा, इन इवेंट्स के जो विनर्स और रनर अप्स रहते हैं वो इस स्पेनिश सुपर कप में खेलते हैं। Which edition of men's FIH Hockey World Cup is being played in Odisha from 13th to 29th January 2023? तेरह से उनतीस जनवरी 2023 तक उड़ीसा में पुरुषों के एफआईएच हॉकी विश्व कप का कौन सा संस्करण खेला जा रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है फिफ्टींथ। तो आपको जानना चाहिए 2023 men's FIH hockey world cup ये फिफ्टींथ एडिशन है men's FIH hockey world cup का। आपको जानना चाहिए मेंस हॉकी वर्ल्ड कप होता है क्वाड्रेनियल, यानी कि हर चार साल में होने वाला ये एक चैंपियनशिप होती है और इसको इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन द्वारा आयोजित किया जाता है। आपको जानना चाहिए इस बार भी ये उड़ीसा में हो रही है। खास करके अगर हम स्टेडियम की बात करें तो कलिंगा स्टेडियम और Birsa Munda international hockey stadium Rourkela, इसे हाल ही में इनॉग्रेट किया गया है यहाँ के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक के द्वारा। 16 टीम्स इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं और बेल्जियम डिफेंडिंग चैंपियन है। 2018 में बेल्जियम इसकी चैंपियन बनी थी। इंडियन हॉकी टीम के कोच हैं ग्राहम रेड और कैप्टन है हरमनप्रीत सिंह। आपको जानना चाहिए हाल ही में हॉकी इंडिया ने एक न्यू मेटावर्स प्रोडक्ट भी लॉन्च किया जब ये मेंस वर्ल्ड कप शुरू होने वाला था, तो इस मेटावर्स प्रोडक्ट का नाम है हॉकीवर्स। तो ये फर्स्ट नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन बन गई है जिसने कोई मेटावर्स प्रोडक्ट लॉन्च किया है। तो इससे क्या होगा, जो टूर्नामेंट एक्सपीरियंस है वो बढ़ेगा। Which state emerged as the top state with the highest number of mobile gamers according to India Mobile Gaming Report 2022? India Mobile Gaming Report 2022 के अनुसार कौन सा राज्य सबसे अधिक मोबाइल गेमर्स के साथ शीर्ष राज्य के रूप में उभरा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश है। तो आपको जानना चाहिए मोबाइल प्रीमियर लीग एमपीएल ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसका नाम है इंडिया मोबाइल गेमिंग रिपोर्ट 2022। इसमें बताया गया है यदि हम मोबाइल गेमर्स के लिए टॉप डेस्टिनेशन की बात करें तो उत्तर प्रदेश उसमें शीर्ष पर है, उसके बाद महाराष्ट्र, राजस्थान, बिहार और वेस्ट बंगाल आते हैं। साथ ही इसमें ये बताया गया है यदि हम 2021 से कंपेयर करें 2022 को तो सबसे ज़्यादा मोबाइल गेमर्स जहां पर इंक्रीज़ हुए हैं उसमें उड़ीसा पहले नंबर पर है, फिर पंजाब, तमिलनाडु, पुडुचेरी एंड हिमाचल प्रदेश।
अगर हम गेम्स की बात करें, सबसे ज़्यादा लवेबल गेम्स कौन-कौन से हैं, तो इसमें ludo dice, snakes and ladders, carrom, fruit dart, block puzzle, poker, ये सभी टॉप गेम्स हैं जो इंडियन सिटीज़ में गेमर्स द्वारा खेले जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में अगर हम पर्टिकुलर बात करें तो लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, गाजियाबाद, इलाहाबाद, यहाँ पर हाईएस्ट शेयर ऑफ गेम्स हैं। जो टोटल गेमर्स हैं 36% of the total gamers in UP in cities में है। लास्ट ईयर हमने देखा कि India largest consumer of mobile games बना वर्ल्ड में, और इंडिया का जो गेमिंग मार्केट है ये 2.6 बिलियन यूएस डॉलर का रहा फाइनेंशियल ईयर 2022 में, और ये 2027 तक 8.6 बिलियन यूएस डॉलर पहुंचने की उम्मीद है। Which payment bank has received final approval from the Reserve Bank of India to operate as a Bharat Bill Payment Operating Unit? Bharat Bill Payment Operating Unit के रूप में काम करने के लिए किस भुगतान बैंक को भारतीय रिजर्व बैंक से अंतिम मंजूरी मिली है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option C, Paytm payments bank. तो आपको जानना चाहिए पेटीएम पेमेंट्स बैंक को फाइनल अप्रूवल मिल गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कि ये Bharat bill payment operating unit B B P O U की तरह ऑपरेट कर सकता है under the payment and settlement systems act 2007। आपको जानना चाहिए under Bharat bill payment system B B S, B B P S के अंडर जो बी बी पी ओ यू है यानी कि Bharat bill payment operating unit, ये बिल पेमेंट सर्विसेज को प्रोवाइड करता है, जैसे electricity, phone, D T H, water, gas, insurance, loan repayments, FASTag recharge, education fees, credit card bill, municipal taxes. अब तक Paytm payments bank limited इन सर्विसेज को दे रहा था, लेकिन किसके तहत? In principle authorisation from RBI. अब तक इसके पास सैद्धांतिक रूप से ये ऑथराइजेशन था, लेकिन अब इसको फाइनल अप्रूवल मिल गया है। आपको जानना चाहिए जो भारत बिल पेमेंट सिस्टम है ये national payments corporation of India यानी कि एनपीसीआई द्वारा ओन्ड है। हाल ही हमने भी देखा था कि पेटीएम पेमेंट्स बैंक ने सुरेंद्र चावला को अपना एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया है। The Prime Minister Narendra Modi inaugurated the second phase of Sansad Khel Mahakumbh 2022-23 in which district? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस जिले में सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 के दूसरे चरण का उद्घाटन किया? सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए रहने वाला है, बस्ती। तो जानेगा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 के सेकंड फेज को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू इनॉग्रेट किया है। ये जो सांसद खेल महाकुंभ है इसको बस्ती डिस्ट्रिक्ट में ऑर्गेनाइज किया जाता है। किसके द्वारा? हरीश द्विवेदी, जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं फ्रॉम बस्ती सिंस 2021, 2021 से ही इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। फर्स्ट फेज इसका 10 से 16 दिसंबर 2022 के बीच ऑर्गेनाइज किया गया था और ये जो सेकंड फेज है 18 से 28 जनवरी 2023 के बीच ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। इसमें कई प्रकार के कंपटीशन है, इंडोर भी हैं, आउटडोर भी हैं, जैसे wrestling, kabaddi, kho kho, basketball, football, hockey, volleyball, handball, ये सभी इसमें खेले जाते हैं। इवन एसे राइटिंग, पेंटिंग, रंगोली, ये सभी भी इसमें आयोजित किए जाते हैं। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है ये एक सांसद द्वारा।
Which bank and Steel Authority of India Limited has signed MOU to provide financial assistance to the dealers of SAIL across the country? किस बैंक और Steel Authority of India Limited ने देश भर में सेल के डीलरों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहने वाला है, साउथ इंडियन बैंक। तो आपको जानना चाहिए साउथ इंडियन बैंक और स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि सेल ने एमओयू साइन किया है, जिसके तहत जो सेल के जो डीलर्स हैं उनको financial assistance South Indian Bank provide कराएगा पूरे देश भर में। तो ये टाई अप अलाउ करता है बैंक को कि वो सेल्स के जो डीलर्स हैं जिनको फाइनेंशियल असिस्टेंस की ज़रूरत है, वर्किंग कैपिटल की ज़रूरत है, वो प्रोवाइड कराए South Indian Bank. South Indian Bank के बारे में आप जानते ही हैं, M D and C O Murali Ramakrishnan है, हेडक्वार्टर्स थ्रिसूर केरल में है और इस बैंक की टैगलाइन है experience next generation banking. Astronomers from ISC Bangalore and which university detected signal from distant galaxy? ISC और किस विश्वविद्यालय के खगोलविदों ने दूर की आकाशगंगा से संकेत का पता लगाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा मैकगिल यूनिवर्सिटी। तो जानेगा मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा और Indian Institute of Science Bangalore के एस्ट्रोनॉमर्स ने पुणे में जो जॉइंट मीटरवेव रेडियो टेलीस्कोप है जीएमआरडी, तो इसके डेटा को यूज़ करके जो एक्सट्रीमली डिस्टेंट गैलेक्सी है उसमें एटॉमिक हाइड्रोजन से जो रेडियो सिग्नल ओरिजिनेट हो रहे हैं उनके बारे में पता लगाया है। आईएससी ने यह भी कहा है जो astronomical distance over which the signal has been picked up is largest so far by a large margin. काफ़ी लार्ज सिग्नल ये प्रोवाइड हुए हैं। Who has been awarded the Gaza Capital Business Book Prize 2022 for his book Broke to Breakthrough? किनको उनकी पुस्तक ब्रोक टू ब्रेक थ्रू के लिए Gaza Capital Business Book Prize 2022 से सम्मानित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी हरीश दामोदरन। तो आपको जानना चाहिए जर्नलिस्ट ऑथर हरीश दामोदरन की बुक है ब्रोक टू ब्रेक थ्रू। ये जो बुक है ये हडसन एग्रो एंड और जो इसके फाउंडर हैं आर जी चंद्रमोहन, इनके बारे में डिटेल एक जानकारी देती है ये बुक। तो इस बुक को Gaza Capital Business Book Prize 2022 दिया गया है। कौन है इसके author? Harish Damodaran. Gaza Capital Business Book Prize के बारे में बात करें तो 2019 में इसको क्रिएट किया गया था ताकि जो इंडियन एंटरप्रेन्योर्स हैं, राइटर्स हैं, जर्नलिस्ट हैं, उनको एनकरेज किया जाए, वो अलग अलग स्टोरीज बताएं अपनी बुक के through. First G twenty health working group meeting under India G twenty presidency began in which city? Bharat की जी ट्वेंटी अध्यक्षता में पहली जी ट्वेंटी स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक किस शहर में शुरू हुई थी? शुरू हुई। सही आंसर ऑप्शन डी है तिरुवनंतपुरम।
तो आपको जानना चाहिए इंडिया की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत first G twenty health working group meeting Thiruvananthapuram Kerala में शुरू हुई है। Union Minister of State for Health and Family Welfare doctor Bharati Pravin Pawar ने इस इवेंट को इनोग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए जो थ्री डे की मीटिंग है ये तीन मेन प्रायोरिटीज़ पर बेस्ड है। पहला है health emergencies prevention, preparedness and response, दूसरा है strengthening cooperation in the pharmaceutical sector और तीसरा है digital health innovations to aid universal health coverage. Which of the following is not the name of mission planned to Venus by ISRO, NASA और the European Space Agency? निम्नलिखित में से कौन सा इसरो, नासा और यूरोपीय अंतरिक्ष अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा शुक्र के लिए नियोजित मिशन का नाम नहीं है? सही आंसर ऑप्शन सी है एफ्रोडाइट वन। इसका मतलब बाकी के जो हैं एनविजन, वेरिटास और शुक्रायन वन, ये सभी वीनस से संबंधित हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए एक रिपोर्ट के अनुसार शुक्रायन वन जो कि इसरो का वीनस मिशन है, इसको 2031 तक डिले किया जा सकता है। आपको बता दें ये वास्तव में दिसंबर 2024 में शेड्यूल था और इसका जो कंसेप्चुलाइज किया गया था इस मिशन को 2012 में किया गया था। और अगर हम देखें तो 2017-18 में जो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस है इनको बजट भी काफ़ी हैवी 23% का इंक्रीज़ हुआ, ठीक है, ताकि ये मिशन टाइम पर लॉन्च हो सके। आपको जानना चाहिए और भी जो एजेंसीज़ हैं जैसे यूएस की हैं और यूरोपियन स्पेस एजेंसीज़ हैं, ये भी वीनस मिशन प्लान कर रही है 2031 में। तो यूएस का मिशन है वेरिटास और यूरोपियन स्पेस एजेंसीज का है Envision. Which state government launch second phase of Kanti Velugu? किस राज्य सरकार ने कांति वेलुगु के दूसरे चरण का शुभारंभ किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है तेलंगाना। तो आपको जानना चाहिए कांति वेलुगु जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट आई स्क्रीनिंग प्रोग्राम है, इसका सेकंड फेज तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव द्वारा integrated district collectorate complex at Khammam में इनोग्रेट किया गया है। आपको बता दें इस कैंपेन के थ्रू, इस प्रोग्राम के थ्रू मास यानी कि काफ़ी बड़ी मात्रा में लोगों की आई स्क्रीनिंग कैंप्स लगाए जाएंगे, वहाँ पर आई स्क्रीनिंग की जाएगी सभी ग्राम पंचायत में और म्यूनिसिपल वार्ड्स में। आपको जानना चाहिए इसके तहत 100 दिन तक ये प्रोग्राम चलने वाला है और 1500 मेडिकल टीम्स इसमें सहायता देंगी। डेढ़ करोड़ लोगों को टारगेट किया जा रहा है कि उनको स्क्रीन किया जाए और 55 लाख स्पेक्टिकल्स और मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट की जाएंगी। Gogoro and Bellrise Industries to build 2.5 billion US dollar battery swapping infrastructure in which state? Gogoro और बेलराइज इंडस्ट्रीज किस राज्य में 2.5 बिलियन यूएस डॉलर की बैटरी स्वैपिंग इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करेंगे? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है महाराष्ट्र।
तो जानिएगा स्टेट ऑफ महाराष्ट्र ने ताइवान की गोगोरो और automotive system maker Belrise Industries के साथ एमओयू साइन किया है, जिसके तहत ये दोनों ही फर्म्स महाराष्ट्र में 2.5 बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट के साथ बैटरी स्वैपिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करेंगे अगले आठ सालों में। गोगोरो की अगर हम बात करें तो ये green Hute battery swap distribution network है, इसका काफ़ी बड़ी कंपनी है ताइवान की और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी ऑन करती है और बैटरीज भी प्रोवाइड कराती है। Which bank has topped rebound league table for sixteenth consecutive year in 2022? किस बैंक ने 2022 में लगातार सोलहवें वर्ष रीबाउंड लीग तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? सही answer option A Axis Bank है। तो आपको जानना चाहिए लगातार सोलहवें साल 2022 में एक्सिस बैंक भी लार्जेस्ट जो घरेलू कॉर्पोरेट बॉन्ड होते हैं, डोमेस्टिक बॉन्ड होते हैं, उसको लॉन्च करने में, उसको इशू करने में टॉप का बैंक रहा है। तो 19.20% मार्केट शेयर इसके पास है और 127 बॉन्ड्स इसने इशू की हैं बयानवे हज़ार नौ सौ चार करोड़ रुपीस की वैल्यू के साथ। आपको बता दें टॉप थ्री में प्राइवेट सेक्टर बैंक ही हैं। दूसरे नंबर पर आईसीआईसीआई बैंक है, 17.67% मार्केट शेयर है और तीसरे पर है HDFC bank 17.29% market share के साथ। ये डेटा दिया गया है ब्लूमबर्ग लीग टेबल फॉर 2022 के द्वारा। What is the name of India's first national assessment regulator recently notified by the NCERT? हाल ही में NCERT द्वारा अधिसूचित भारत के पहले राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक का नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है परख। तो आपको जानना चाहिए National Council for Education Research and Training यानी कि NCERT ने इंडिया का फर्स्ट नेशनल असेसमेंट रेगुलेटर, इसका नाम परख है, इसको नोटिफाई किया है। आपको बता दें स्टूडेंट असेसमेंट और एवेल्यूएशन के लिए कुछ स्टैंडर्ड्स सेट करेगा। जितने भी हमारे देश में रिकॉग्नाइज्ड स्कूल बोर्ड्स हैं उनको इसमें काफ़ी हेल्प मिलेगी। आपको बता दें ये जो रेगुलेटर है परख, इसका एम ये रहेगा कि जो अलग अलग स्टेट बोर्ड्स हैं उनमें जो स्टूडेंट्स के स्कोर रहते हैं उसमें जो डिस्पैरिटी देखी जाती है, जो समानता देखी जाती है, वो हटाई जा सके। इस तरह की कुछ गाइडलाइंस तैयार की जाए। आपको बता दें परख इसको नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2022 के तहत इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया, it envisaged a standard setting body to advise school boards regarding new assessment patterns and latest research and promote collaboration between them. In which city the US announced a two lakh fifty thousand US dollar project to conserve and restore six mausoleum built in the 18th and 19th centuries? America ने किस शहर में अट्ठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में बनाए गए छह मकबरों के संरक्षण और जीर्णोद्धार के लिए ढाई लाख यूएस डॉलर की परियोजना की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है हैदराबाद।
देखिए, United States Chargé d'Affaires to India Elizabeth Jones हाल ही में पेगा टॉम्स कॉम्प्लेक्स इन हैदराबाद को इन्होंने विजिट किया है। साथ ही ढाई लाख यूएस डॉलर प्रोजेक्ट भी इन्होंने अनाउंस किया है, जिसके तहत इस कॉम्प्लेक्स में जो सिक्स टोम्स हैं, जो छः टूम्स हैं, ये जो एटीन एंड नाइनटीन सेंचुरीज में बनाई गई हैं, उनके रिस्टोरेशन के लिए ये फंडिंग दी गई है। Funds to the tune of what amount were transacted via equity capital market activity in India in 2022? 2022 में भारत में इक्विटी कैपिटल मार्केट गतिविधि के माध्यम से कितनी राशि का लेन देन किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है 16.4 billion US dollar. Country wise भी आप देख सकते हैं, चाइना, यूएस, जर्मनी, कनाडा और फिर इंडिया। तो देखिए, ये बात हो रही है इस रिपोर्ट की, इसमें बताया गया है कि India was among the top five markets globally in terms of equity fundraising despite the quantum of funds raised declined by twenty-three, 43%. इसमें बताया गया है कि जो टॉप फाइव मार्केट्स हैं, यदि हम इक्विटी फंड रेजिंग की बात करें तो उसमें भारत भी है टॉप फाइव में। हालांकि इस तरह की फंडिंग में डिक्लाइन देखने के लिए मिला है भारत में 43% का, लेकिन तब भी वो टॉप फाइव में शामिल है। तो ये कोटक इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की रिपोर्ट है। इसमें बताया कि भारत में जो इक्विटी कैपिटल मार्केट एक्टिविटी है 16.4 बिलियन यूएस डॉलर की रही है 2022 में। टॉप पर चाइना, यूएस, जर्मनी, कनाडा और उसके बाद इंडिया है। An A T R seventy two an A T R seven two aircraft of which airlines crashed in Pokhara Nepal recently? हाल ही में नेपाल के पोखरा में किस एयरलाइन का A T R seven two विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है येती एयरलाइन। तो इस न्यूज़ से आप सभी वाकिफ होंगे। Yeti airlines A T R seven two aircraft, लगभग बहत्तर लोग इसमें शामिल थे। पोखरा नेपाल में ये क्रैश हो गया है और कई लोग थे इसमें, नेपाल के सिटीजन्स ज़्यादा थे और India, Russia, Korea, Australia, Argentina, France, Ireland से भी यहाँ पर नागरिक शामिल थे। तो येती एयरलाइन का एयरक्राफ्ट है ये। आपको बता दें येती एयरलाइन एक एयरलाइन है जो नेपाल में बेस्ड है, 1998 से ये कार्य कर रही है। अच्छा, अगर हम एक आंकड़ा और देखें, highest number of fatalities due to plane crashes in the world, सबसे ज़्यादा मौतें कहाँ पर होती हैं प्लेन क्रैश की वजह से, तो उसमें टॉप पर यूएस है, फिर रशिया है, फिर इंडोनेशिया है और भारत सातवें नंबर पर है। Neelakurinji in Nilgiri hills of South India blooms once every twelve years. दक्षिण भारत की नीलगिरी पहाड़ियों में नीलकुरिंजी प्रत्येक बारह वर्षों में एक बार खिलता है। Option D is the right answer. तो देखिए आप यहाँ नीचे देख सकते हैं क्यू न्यूज़ में है, centre puts Neelakurinji on the list of protected plants.
आपको जानना चाहिए हाल ही में Ministry of Environment, Forest and Climate Change इन्होंने नीला कुरिंजी को schedule third of the Wild Life Act 1972 के तहत रखा है। साथ ही इसको प्रोटेक्टेड प्लांट्स की लिस्ट में भी शामिल किया है। अब कोई भी व्यक्ति यदि इसको अपरूट करता है या डिस्ट्रॉय करता है इन प्लांट को तो उस पर पच्चीस हज़ार रुपये का फ़ाइन लगेगा, साथ ही तीन साल की इम्प्रिजनमेंट भी उसको हो जाएगी। इस नीला कुरिंजी का कल्टीवेशन नहीं किया जा सकता, इसका पोजेशन नहीं किया जा सकता, अलाउड नहीं है। कुछ और जानकारी हम इसके बारे में लेंगे। नीला कुरिंजी, इसका साइंटिफिक नेम है स्ट्रोबियालंथुस कुंस्थाउस, ये इसका साइंटिफिकली इसको इस नाम से बोला जाता है। और ये एक श्रब है जो कि Shola forest of the Western Ghats in South India में ग्रो होती है। सोला फॉरेस्ट पे भी क्वेश्चन बन जाता है कभी कभी, जो छोटे मोटे एग्जाम होते हैं उनमें पूछ लिया जाता है। इस प्लांट का नेम कुंती रिवर, जो कि केरल के साइलेंट वैली नेशनल पार्क से होकर गुजरती है, इसके नाम पर रखा गया है। यहाँ पर ये प्लांट काफ़ी होते हैं। इसका जो एल्टीट्यूड होता है तेरह सौ से चौबीस सौ मीटर्स की हाइट पर होता है। और ये फ्लावर जो है बारह साल में एक बार ब्लूम करते हैं, क्योंकि जो इसके फ्लावर का पॉलिनेशन है उसको लॉन्गर पीरियड चाहिए होता है पॉलिनेशन के लिए। खासकर कि ये केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक में पाए जाते हैं। आपको जानना चाहिए इसमें कोई भी स्मेल नहीं होती है, ना ही कोई मेडिसिनल वैल्यू होती है। पलियान ट्राइबल पीपल जो कि तमिलनाडु में रहते हैं, वो जब ये फ्लावर ब्लूम होते हैं तो इनको एक अपने एज कैलकुलेट के तौर पर देखते हैं, रेफरेंस के तौर पर देखते हैं। At what age has the world's oldest known person, French nun Lucile Randon, passed away? किस उम्र में दुनिया की सबसे उम्रदराज ज्ञात व्यक्ति फ्रांसीसी नन ल्यूसिल रैंडन का निधन हो गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा वन एटीन, एक सौ अट्ठारह। तो जानिएगा वर्ल्ड की ओल्डेस्ट पर्सन रही फ्रेंच नन ल्यूसिल रैंडन, इनका हाल ही में एक सौ अट्ठारह की उम्र में निधन हो गया है। तो जो मिस रैंडन है ये सिस्टम सिस्टर एंड्रे के नाम से भी जाना जाता था इनको। ये उन्नीस सौ चवालीस में नन बनी थी, तो ये अपनी नींद में ही इनका निधन हो गया है फ्रांस में। आपको जानना चाहिए इनसे पहले ये रिकॉर्ड किसके नाम था, तो ये था केन तनाका के पास, जापानीज़ वुमन थी ये। तो इनकी मृत्यु के बाद ये ल्यूसिल रैंडन इस Guinness Book of World Record में अप्रैल दो हज़ार बीस में नामांकित कर दी गई थी कि ये वर्ल्ड की ओल्डेस्ट पर्सन है। अच्छा, केन तनाका ये एक सौ उन्नीस साल की थी। अब जो बताया जा रहा है, अब ये कहा जा रहा है कि जो ओल्डेस्ट पर्सन है अब फ्रांस में ये है एक सौ बारह साल के मैरी लोस टेसर। अब ये बताया जा रहा है कि ये है सबसे ओल्डेस्ट पर्सन।
Which East African country has declared end of Ebola disease outbreak? किस पूर्वी अफ्रीकी देश ने इबोला रोग आउटब्रेक के अंत की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है युगांडा। तो जाने का युगांडा ने डिक्लेयर किया है कि सूडान इबोला वायरस के कारण जो इबोला डिजीज़ आउटब्रेक हमारे देश में हुआ पिछले चार महीनों में, उस पर हमने काबू पा लिया है और इसके एंड की हम घोषणा करते हैं। आपको बता दें 20 सितंबर 2022 को पहला केस मिला था इस सूडान इबोला वायरस के कारण जो डिजीज़ आउटब्रेक हुआ था। अच्छा, जो ये इबोला वायरस है इसमें सिक्स स्पीसीज के कारण ये होता है, उनमें से एक है सूडान इबोला वायरस। ठीक है, तो इसके कारण ये इबोला आउटब्रेक हुआ था युगांडा में और इसके लिए कोई भी थेरेपेटिक्स या फिर वैक्सीन्स अभी तक अवेलेबल नहीं है। युगांडा की अगर हम बात करते हैं, कैपिटल कंपाला है, याद रखिएगा, पूछी जाती है एग्जाम्स में। करेंसी है Ugandan shilling. What amount India announced for community development projects in Maldives? Maldives में सामुदायिक विकास परियोजनाओं के लिए भारत ने कितनी राशि की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर यहाँ ऑप्शन सी रहेगा, हंड्रेड मिलियन मालदीवियन रुपया। तो जाने का external affairs minister doctor S Jaishankar ये मालदीव्स और श्रीलंका के दौरे पर गए हुए हैं। तो फिलहाल हम बात कर रहे हैं मालदीव्स की। तो मालदीव्स में जाकर इन्होंने हंड्रेड मिलियन मालदीवियन रुपया एडिशनल ग्रांट की घोषणा की है भारत की ओर से मालदीव को, जो भी मालदीव में कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए। साथ ही भारत ने टू सी एम्बुलेंसेस भी हैंड ओवर की है मालदीव्स नेशनल डिफेंस फोर्स को, एम एन डी एफ को। साथ ही आपको जानना चाहिए कि मिस्टर जयशंकर और मालदीव्स के जो प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली, इन दोनों ने ही हनीमाधु इंटरनेशनल एयरपोर्ट प्रोजेक्ट जो कि मालदीव्स में है, इसी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में हिस्सा लिया है। Union Minister of State for Culture Arjun Ram Meghwal handed over the ninth to tenth century Nataraj idol to which state? केंद्र राज्य केंद्रीय संस्कृति राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने उन्नीस नौ से दसवीं सदी की नटराज की मूर्ति किस राज्य को सौंपी है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन सी रहने वाला है, राजस्थान। तो आपको जानना चाहिए Union Minister of State for Culture Arjun Ram Meghwal, तो नौ से दसवीं सदी की नटराज आइडल जो है ये इन्होंने राजस्थान में जो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ऑफिशियल्स हैं उनको सौंपी है चित्तौड़गढ़ फोर्ट में। आपको जानना चाहिए ये बदोली चित्तौड़गढ़ में शिवा टेम्पल है, वहाँ से चुराई गई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे में और साल 2020 में इसे भारत वापस लाया गया था एक प्राइवेट म्यूजियम लंदन से। काफ़ी लंबा लीगल प्रोसेस का चला था।
Sonia Guajajara has become which country's first ever minister for indigenous peoples? Sonia Guajajara स्वदेशी लोगों के लिए किस देश की पहली मंत्री बनी है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है ब्राज़ील। तो आपको जानना चाहिए सोनिया गुजाजरा ये काफ़ी इन्फ्लुएंशियल इंडिजीनियस राइट्स एक्टिविस्ट हैं और लॉ मेकर हैं ब्राज़ील में, और ये ब्राज़ील की जो मिनिस्ट्री ऑफ इंडिजिनस पीपल्स है इसकी हेड बन गई हैं। आपको बता दें इनको शपथ दिलाई गई प्लेनेल्टो पैलेस। प्लेनेल्टो पैलेस क्या है? जो ब्राज़ील के जो प्रेसिडेंट हैं उनका वो ऑफिशियल वर्क पैलेस है ये प्लेनेल्टो पैलेस। तो यहाँ पर इनको शपथ दिलाई गई है ब्राज़ील के president Luiz Inacio Lula da Silva की मौजूदगी में। आपको जानना चाहिए अमेजोन गुजारा, अमेजन गुआजाजारा इसकी मेंबर हैं ये, और Times magazines list of world 100 most influential people in 2022 में भी इनका नाम आया है। ब्राज़ील की बात करते हैं, ब्राज़ीलिया यहाँ की कैपिटल है, करेंसी रियल है। India and which country have decided to create a working group on resilient trade under the Trade Policy Forum? Bharat और किस देश ने व्यापार नीति फोरम के तहत रेजिलिएंट ट्रेड पर एक कार्य समूह बनाने का निर्णय लिया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए यूएस। तो आपको जानना चाहिए भारत और यूनाइटेड स्टेट्स ने डिसाइड किया है कि हम ट्रेड पॉलिसी फोरम यानी कि टीपीएफ के तहत एक वर्किंग ग्रुप बना रहे हैं रेजिलिएंट ट्रेड के लिए, जहाँ पे दोनों ही देश ये न्यू एज ट्रेड इश्यूज जैसे कि environment protection, promotion of labour rights, sustainable lifestyle, इन पर फोकस करेंगे। आपको जानना चाहिए जो ये रेजिलिएंट ट्रेड इनिशिएटिव है ये किस मौके पर लॉन्च किया गया? तो हाल ही में thirteenth ministerial meeting of Indo India US trade policy forum ये वाशिंगटन डीसी में हुई है। तो यहाँ पर भारत के जो कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर है पीयूष गोयल, इन्होंने पार्टिसिपेट किया है यहाँ वाशिंगटन डीसी में। तो इसी दौरान ये रेजिलिएंट ट्रेड वर्किंग ग्रुप को क्रिएट किया गया है। Which state made it into the Guinness Book of World Records by taking 4500 penalty kicks within a span of 12 hours? किस राज्य ने 12 घंटे के भीतर 4500 पेनल्टी किक लेकर Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज कराया है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए रहने वाला है, केरल। तो आपको जानना चाहिए केरल ने यहाँ पर Guinness book of world record create किया है। इसने 12 घंटे के अंदर पैंतालीस सौ पेनल्टी किक्स लेकर जो है एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। कहाँ पर? Dream goal penalty shoot out में, जिसे ऑर्गेनाइज किया गया पय्यनाड स्टेडियम मल्लपुरम डिस्ट्रिक्ट में। अच्छा, इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था ये जर्मनी के पास था 2500 पेनल्टी किक्स का। India has announced donation of 12,500 doses of pentavalent vaccines to which country? Bharat ने किस देश को पेंटावेलेंट टीकों की 12,500 खुराक दान करने की घोषणा की है? सही आंसर ऑप्शन ए क्यूबा है। तो जानेगा भारत ने यहाँ पर 12,500 doses of pentavalent vaccines donate करने का अनाउंसमेंट किया है। किसको दिया जाएगा? क्यूबा को दिया जाएगा। तो हाल ही में minister of state for external affairs Meenakshi Lekhi ये क्यूबा के दौरे पर गई हुई हैं।
अच्छा, यहाँ पर महत्वपूर्ण है पेंटावेलेंट वैक्सीन के बारे में आपको जानना चाहिए, एग्जाम में पूछ लिया जाता है, जो जनरल साइंस का जो आपका सेक्शन आता है। तो जनरली पेंटावेलेंट वैक्सीन में क्या क्या शामिल होते हैं? Hepatitis B, diphtheria plus pertussis plus tetanus, इसको बोलते हैं डीपीटी, ठीक है। तो चार ये हो गए। और पांचवा है haemophilus influenza B, H I B vaccine जिसे बोलते हैं, ठीक है। तो ये पेंटावेलेंट वैक्सीन है, ये जो दस, जो छः, दस, चौदह वीक के जो बच्चे होते हैं उनको प्रोवाइड किया जाती है। क्यूबा की अगर हम बात करते हैं तो कैपिटल हवाना है, करेंसी क्यूबन पेसो है और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं Miguel Diaz Canel. The World Economic Forum Centre for Fourth Industrial Revolution will be set up in which city? चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए विश्व आर्थिक मंच केंद्र किस शहर में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी हैदराबाद है। आपको जानना चाहिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने हैदराबाद जो कि तेलंगाना में इसको चूज़ किया है। यहाँ पर centre for the centre for the fourth industrial revolution इसको स्टैब्लिश किया जाएगा, जो कि हेल्थ केयर और लाइफ साइंसेस पर फोकस करेगा। तो हाल ही में जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो एनुअल मीटिंग चल रही है दावोस स्विट्जरलैंड में, यहाँ पर तेलंगाना गवर्नमेंट ने W E F World Economic Forum के साथ इस एग्रीमेंट पर साइन किए हैं। तो सी फोर आई आर यानी कि centre for industrial revolution Telangana इसका नाम होगा। ये एक ऑटोनोमस नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होगा और भारत में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा इस्टेब्लिश की गई अपनी तरह की ये पहली एक फैसिलिटी होगी। अच्छा, जब हम बात करते हैं फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन की, इसका मतलब होता है जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है खास करके उसको डिजिटाइज करना, वर्चुअल रियलिटी और कई तरह के जैसे रोबोटिक्स का ज़्यादा यूज़ करना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करना। Which terrorist has been placed on the sanctions list of the ISIL and Al-Qaeda Sanctions Committee of the UN Security Council? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आईएसआईएल और अलकायदा प्रतिबंध समिति की प्रतिबंध सूची में किस आतंकवादी को रखा गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है अब्दुल रहमान मक्की। तो आपको जानना चाहिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल यूएनएससी, इसकी जो कमेटी है ISIL and al Qaeda sanction committee, जो कि one two six seven committee भी इसको कहते हैं, तो इन्होंने अब्दुल रहमान मक्की जो कि लश्कर तैयबा का फंड रेजर है, इसका की प्लानर है, इसको सैंक्शंस लिस्ट में डाल दिया है। तो अब तक प्रयास तो किए जा रहे थे यूनाइटेड स्टेट्स और इंडिया के द्वारा, लेकिन चाइना क्या करता था, टेक्निकल होल्ड जो है अपना अप्लाई कर देता था, वीटो जिसे बोलते हैं, अपना टेक्निकल होल्ड यहाँ पर लगा देता था और इनको बचा लेता था। लेकिन इस बार चाइना ने अपना टेक्निकल होल्ड विड्रॉ कर लिया है, जिसके तहत अब मक्की को इस लिस्ट में शामिल कर दिया गया है। इसी तरह का एक और करंट अफेयर आपको देखना चाहिए कि ministry of home affairs India, इन्होंने the resident the resistance front T R F, जो कि लश्कर तैयबा का ही एक सेड ऑर्गेनाइजेशन है, इसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया है under the unlawful activities prevention act.
आपको बता दें जो ये द रेजिस्टेंस फ्रंट है टीआरएफ 2019 में इसको बनाया गया था। A six-year-old army mule under the Tezpur-based Four Corps area was awarded the Chief of the Army Staff Commendation on the occasion of Army Day 2023. सही आंसर ऑप्शन बी है। तेजपुर स्थित फोर कॉर्प्स क्षेत्र के तहत छः वर्षीय सेना म्यूल को सेना दिवस 2023 के अवसर पर थल सेना अध्यक्ष प्रशस्ति से सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन पूछे गए थे डॉग, म्यूल, हॉर्स या फिर एलिफेंट। सही आंसर ऑप्शन बी है। तो जानिएगा six year old army mule, mule तो आप जानते हैं ना, फीमेल हॉर्स और मेल डंकी की संतान होती है ये, खच्चर जिसे बोलते हैं आप। तो इसे Tezpur based four corps area के अंडर में आता है, ये सर्विस देता है अपनी। तो इसने जैसे कि सामान ढोना है ना, vital engineering, ammunition and ration loads के कारण इसको chief of army staff commendation दिया गया है 15 जनवरी को आर्मी डे 2023 के तहत। In which country the archaeologist have found the world's oldest rune stone? पुरातत्वविदों को किस देश में दुनिया का सबसे पुराना रूनिक पत्थर मिला है? सही आंसर ऑप्शन बी नॉर्वे है। तो आपको जानना चाहिए आर्कियोलॉजिस्ट ने यहाँ पर एक flat square block of brownish rune stone पाया है वेस्ट ओस्लो नॉर्वे में, और बताया जा रहा है कि वर्ल्ड का ओल्डेस्ट रून स्टोन है, लगभग 2000 साल पुराना भी हो सकता है। रून स्टोन मतलब रून स्टोन एक इस तरह का पत्थर होता है जिस पर जो प्राचीन काल के जो लोग रहे उन्होंने रूनी वर्णमाला में कुछ लिखा हो। तो ये oldest runic inscription ever found है, अब तक का ओल्डेस्ट है ये जो रूनिक इंस्क्रिप्शन पाया गया है किसी पत्थर पर इस तरह का। नॉर्वे की बात करते हैं, कैपिटल ओस्लो है, करेंसी है यहाँ की krone. Which organisation has launched giving to amplify earth action initiative? किस संगठन ने giving to amplify earth action पहल की शुरुआत की है? सही answer option B World Economic Forum. तो जानिएगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने giving to amplify earth action G A E A इस ग्लोबल इनिशिएटिव को लॉन्च किया है। क्यों? ताकि जो टारगेट हमारा 2050 तक नेट जीरो अचीव करने का, मतलब ग्लोबल टारगेट कि हम 2050 तक नेट जीरो अचीव कर सकें, रिवर्स नेचर लॉस कर सकें, रिस्टोर बायोडाइवर्सिटी कर सकें, इसके लिए हमको थ्री ट्रिलियन यूएस डॉलर की आवश्यकता पड़ेगी। तो उसके लिए जो पार्टनरशिप है public private and philanthropic partnership, उसके लिए ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है। तो अगले बारह महीनों में इसके लिए तीन क्लियर ऑब्जेक्टिव सेट किए गए हैं। आपको बता दें ये जो इनिशिएटिव है इसके लिए नॉलेज पार्टनर है मैकिन्से सस्टेनेबिलिटी।
तो क्या क्या इसके तीन ऑब्जेक्टिव हैं ये हम देख सकते हैं। तो जो लीडर्स हैं public, private and philanthropic sector से, तो वे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, टारगेट कर सकते हैं क्लाइमेट एंड नेचर सोल्यूशन जिनमें वे सोचते हैं कि वे अच्छा बेस्ट काम कर सकते हैं जिन क्षेत्रों में। दूसरा है the second would be to pilot and refine funding models that can support P P P P interventions. और तीसरा है the third is to scale up and replicate successful approaches to new sectors, regions and actors. Which country has approved the world's first vaccine for declining honeybees? किस देश ने मधुमक्खियों के लिए दुनिया के पहले टीके को मंजूरी दी? सही answer option A, United States. तो आपको जानना चाहिए United States Department of Agriculture U S D A, इन्होंने American biotech company Dalan Animal Health इनको कंडीशनल लाइसेंस दिया है कि हनी बीज को अमेरिकन फोल ब्रूड डिसीज से बचाने के लिए आप वैक्सीन तैयार कीजिए। ये वर्ल्ड की फर्स्ट वैक्सीन होगी जो हनी बीज के लिए तैयार की जा रही है। तो अमेरिका में क्या है, काफ़ी फैटिलिटीज़ हो रही हैं हनी बीज की, किसके कारण? अमेरिकन फोल ब्रूड डिजीज़ के कारण, जो कि एक बैक्टीरियल कंडीशन है। तो जो बी लार्वा है उसको अटैक करते हैं इसके इसमें। Who has taken over the additional charge of the CEO of Convergence Energy Services Limited CESL? Convergence Energy Services Limited के सीईओ का अतिरिक्त प्रभार किसने संभाला? सही आंसर ऑप्शन बी विशाल कपूर। आपको जानना चाहिए एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड ने अनाउंस किया है कि जो इनके सीईओ हैं विशाल कपूर, उन्हें हमने Convergence Energy Services Limited CESL इसके सीईओ का एडिशनल चार्ज भी दिया है। आपको बता दें जो ये सीईएसएल है ये होली ओन सब्सिडरी है ईईएसएल की। तो इनसे पहले कौन थे इसमें? महुआ आचार्य थे। तो इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था एक दिसंबर 2022 को, उसके बाद से पद खाली था। तो अब जो ईएसएल के सीईओ है विशाल कपूर, इन्हें ही इसका भी एडिशनल चार्ज दे दिया गया है। Which city is hosting one of the world's largest international travel exhibitions Fitur? कौन सा शहर दुनिया की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय यात्रा प्रदर्शनी फितूर की मेजबानी कर रहा है? सही आंसर ऑप्शन सी मैड्रिड। आपको जाना चाहिए Ministry of Tourism Government of India ये फितूर में पार्टिसिपेट कर रही है अट्ठारह से बाईस जनवरी के बीच में मैड्रिड स्पेन में। आपको बता दीजिए फितूर है ये one of the world's largest international trade exhibition है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए दस से बारह अप्रैल दो हज़ार तेईस के बीच न्यू दिल्ली में जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है भारत की, ये first global tourism investors summit को होस्ट करने वाला है। Badara Alieu Joof was the vice president of which country who died in India? Badara Alieu Joof किस देश के उपराष्ट्रपति थे जिनका भारत में निधन हुआ? सही आंसर ऑप्शन सी है गैम्बिया। तो देखिए गैम्बिया के वाइस प्रेसिडेंट बदरा अलियू जूफ, इनका हाल ही में भारत में निधन हो गया है इलनेस के कारण। 65 एज के थे और 2022 में ये वाइस प्रेसिडेंट बने थे।
गैम्बिया की अगर हम बात करते हैं, कैपिटल बंजुल है, यहाँ के प्रेसिडेंट है अदामा बैरो और करेंसी है Gambian dalasi. Which company announce the second phase of the Girls for Tech STEM education program in India? किस कंपनी ने भारत में गर्ल्स फॉर टेक स्टेम शिक्षा कार्यक्रम के दूसरे चरण की घोषणा की है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन डी रहने वाला है, मास्टर कार्ड। तो मास्टर कार्ड ने यहाँ पर जो अपना girls for tech STEM education program इसको एक्सपेंड करने की अनाउंसमेंट की है। इसके तहत 2024 तक एडिशनल 1 लाख फीमेल स्टूडेंट्स को इसमें एनरोल किया जाएगा। तो देखिए जो प्रोग्राम है ये मास्टर कार्ड इम्पैक्ट फंड द्वारा सपोर्टेड है और अमेरिकन इंडिया फाउंडेशन के साथ पार्टनरशिप में चलाया जाता है। इसके तहत आठ से दस साल, आठ से चौदह के बीच में जो गर्ल्स हैं 14 different schools in Delhi and India, तो उनको स्टेम एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है। स्टेम की फुल फॉर्म बता सकते हैं आप? कई बार मैंने आपको बताया है, जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में क्या मतलब होता है स्टेम। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछी जाती है। मास्टर कार्ड की अगर हम बात करें तो सीईओ माइकल माईबैक है और हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क यूएस में है। Which bank has bagged the prestigious Inclusive Finance India Awards 2022? किस बैंक ने प्रतिष्ठित समावेशी वित्त भारत पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर ऑप्शन बी है, ESAF small finance bank. देखिए आपको जानना चाहिए ESAF small finance bank ने इंक्लूसिव फाइनेंस इंडिया अवार्ड्स 2022 जीता है फाइनेंशियल इंक्लूजन और सपोर्टिव इंक्लूसिव ग्रोथ के लिए। आपको जानना चाहिए जो ESAF bank के MD and CEO के पॉल थॉमस, इन्होंने ये अवार्ड प्राप्त किया अनंत नागेश्वरन से, जो कि चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं। कहाँ पर किस दौरान ये अवार्ड दिया गया? Nineteen inclusive finance India summit New Delhi में। आपको बता दें जो इंक्लूसिव फाइनेंस इंडिया अवार्ड्स हैं ये एक्सेस डेवलपमेंट सर्विसेज द्वारा शुरू किए गए हैं HSBC India के साथ मिलकर। बात करते हैं ESAF small finance bank की, तो हेडक्वार्टर्स त्रिशूर केरल में है। टैगलाइन है joy of banking. Assembly elections in which one of these states are not scheduled for February 2023? फरवरी 2023 में इनमें से किस राज्य में विधानसभा चुनाव निर्धारित नहीं है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी मिजोरम। आपको जानना चाहिए इलेक्शन कमीशन ने तीन राज्यों के लिए त्रिपुरा, नागालैंड और मेघालय, यहाँ की जो असेंबलीज हैं उनका इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस कर दिया है। आपको जानना चाहिए त्रिपुरा में इलेक्शन 16 फरवरी को होंगे, नागालैंड और मेघालय में इलेक्शन 27 फरवरी को होंगे। और आपको ये भी जानना चाहिए त्रिपुरा, नागालैंड, मेघालय इन सभी में जो असेंबली सीट्स हैं वो 60 मेंबर्स की असेंबली सीट्स हैं।
अच्छा, आपको ये भी जानना चाहिए कि 21 जनवरी को त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय अपना स्टेटहुड डे भी सेलिब्रेट करते हैं। तो 21 जनवरी 1972 को त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय ये फुल फ्लेज्ड स्टेट्स बन गए थे under the North Eastern Region Reorganisation Act of 1971। बात कर रहे हैं हम त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय की। और ऊपर हमने शेड्यूल बात की है, जो इलेक्शन शेड्यूल है त्रिपुरा, नागालैंड और Meghalaya. India and which country conducted exercise Cyclone 1? Bharat और किस देश ने एक्सरसाइज साइक्लोन 1 आयोजित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, इजिप्ट। तो आपको जानना चाहिए first joint exercise between the special forces of the Indian and Egyptian army exercise Cyclone 1 started at Jaisalmer Rajasthan. तो जैसलमेर राजस्थान में भारत और इजिप्ट की आर्मी के जो स्पेशल फोर्सेस हैं उनके बीच में ये पहली जॉइंट एक्सरसाइज हुई है। नाम है इसका एक्सरसाइज साइक्लोन 1। आपको जानना चाहिए 14 दिन तक ये एक्सरसाइज चलने वाली है और स्पेशल फोर्सेस स्किल्स जैसे कि sniping, combat free fall, reconnaissance, surveillance, target destination, sharing on information on weapons, इन सभी की प्रैक्टिस ये लोग करने वाले हैं जो आर्म फोर्सेस हैं। In which year Ministry of Communications was carved out of Ministry of Communications and Information Technology? किस वर्ष संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय से संचार मंत्रालय बनाया गया था? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर यहाँ ऑप्शन बी रहने वाला है, 2016। देखिए क्यों ये क्वेश्चन लिया गया है, पहले आप ये जानिएगा। न्यूज़ एक्चुअल क्या है? न्यूज़ ये है कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के अंतर्गत आता है, इन्होंने Indian telegraph infrastructure safety rules 2022 को फॉर्मुलेट किया है। तो इसमें ये बताया गया है, इन रूल्स के इस इन रूल्स में बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति है, यदि वो उसका लीगल राइट है कि यदि उसको कुछ करवाना है, कुछ काम कराना है, तो वो खुदाई करवा सकता है। मान लीजिए रोड पर या फिर किसी ग्राउंड में खुदाई करवा सकता है यदि उसको किसी तरह की नीड है, है ना। और इससे क्या होता है, जो टेलीग्राफ इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे कोई लाइन बिछी हुई है टेलीकॉम टेलीकॉम की, तो उसको भी डैमेज हो सकता है। तो इसमें बताया गया है कि आपको पहले नोटिस देना होगा, जो लाइसेंसी है उसको नोटिस देना होगा, जो उस टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर की मालिक है उसको आपको नोटिस देना होगा किसी भी तरह की खुदाई कराने से पहले। यदि आप बिना नोटिस दिए खुदाई कराते हैं, ठीक है, तो आपके ऊपर जो है जुर्माना लगाया जाएगा, जो भी डैमेज होता है वो डैमेज आपको भरना होगा। तो ये इन रूल्स में बताया गया है। तो आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस, इसको 19 जुलाई 2016 को Ministry of Communications and Information Technology से अलग करके बनाया गया था। मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस, इसके अंतर्गत दो डिपार्टमेंट आते हैं, Department of Telecommunications and Department of Post. और रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर कौन है इसके लिए? अश्विनी वैष्णव। तो ये पूरा आपका न्यूज़ है।
Which volume of the annual publication titled Primary Urban Cooperative Banks Outlook 2021-22 has been released by the RBI? RBI द्वारा प्राथमिक शहरी सहकारी बैंकों का आउटलुक 2021-22 शीर्षक वाले वार्षिक प्रकाशन का कौन सा खंड जारी किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है नाइन्थ। आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो इनका एनुअल पब्लिकेशन होता है जिसका टाइटल रहता है primary urban cooperative banks outlook 2021-22, इसका नाइन्थ वॉल्यूम रिलीज़ किया है। आपको बता दें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो डिपार्टमेंट ऑफ सुपरविजन है उसके द्वारा ये पब्लिकेशन लाया जाता है हर साल। तो इसके तहत जो भी scheduled and non scheduled primary urban cooperative banks हैं उनका फाइनेंशियल अकाउंट्स के बारे में पूरी कवरेज रहेगी 2021-22 के लिए, जैसे कि balance sheet, profit and loss account, non performing assets, financial ratios, state wide distribution of offices and details of priority sector advances, सब डिटेल इसमें रहती है रिपोर्ट में। The Ministry of Tourism will organize the first Global Tourism Investors Summit in which city? पर्यटन मंत्रालय किस शहर में पहला वैश्विक पर्यटन निवेशक शिखर सम्मेलन आयोजित करने वाला है? सही answer option C New Delhi है। तो आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ये प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में 10 से 12 अप्रैल 2023 के बीच first global tourism investors summit को ऑर्गेनाइज करेंगे। इस समिट का मकसद यही रहेगा जो भी ग्लोबल बिजनेस लीडर्स हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, उनको एक मंच पर लाया जाए और भारत में टूरिज्म बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सप्लोर किया जाए। अच्छा, न्यू दिल्ली से संबंधित तीन और इवेंट रहे जो न्यू दिल्ली में ही हुए हैं, तो उनको भी मैंने एक साथ क्लब कर दिया है ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे। तो पहला देखिएगा minister of agriculture and farmers welfare, PhD chamber of commerce and industry, national centre for cold chain development, इन सभी ने मिलकर इंडिया कोल्ड चेन कॉन्क्लेव, ये one day exhibition and conference रही, इसका आयोजन किया न्यू दिल्ली में। दूसरा है कि union home minister Amit Shah, इन्होंने fifty seventh conference of directors generals of police, inspector general of police, इसकी अध्यक्षता की है न्यू दिल्ली में। तो ये कॉन्फ्रेंस का हुई न्यू दिल्ली में। तीसरा इवेंट यह है कि नेटवर्क प्लानिंग ग्रुप जो कि PM Gati Shakti national master plan के तहत बनाया गया है, इसका फोर्टी फर्स्ट सेशन न्यू दिल्ली में हुआ है। Which bank has bagged the Best Small Bank Award in the Best Banks Survey for the year 2022 done by Business Today KPMG? Business Today KPMG द्वारा वर्ष 2022 के लिए किए गए सर्वश्रेष्ठ बैंकों के सर्वेक्षण में किस बैंक को सर्वश्रेष्ठ लघु बैंक का पुरस्कार मिला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक।
आपको जानना चाहिए, एक सर्वे किया गया है बिजनेस टुडे KPMG द्वारा, ये है best bank survey for the year 2022। तो इसमें बेस्ट स्मॉल बैंक अवार्ड दिया गया है तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक को। ठीक है, तो किस कैटेगरी में दिया गया है? जिनका book size less than one crore, one lakh crore rupees है, तो उस कैटेगरी में इसको दिया गया है तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक को बेस्ट स्मॉल बैंक अवार्ड। आपको इस बैंक के बारे में जानना चाहिए, हेडक्वार्टर्स थूथुकुडी तमिलनाडु में है। सीईओ इसके कृष्णन शंकरा सुब्रमण्यम है। सितंबर में इनकी Appointment हुई। टैगलाइन है be a step ahead of life. Which film bagged the Golden Kailasha Award for the best movie at the Ajanta Ellora Film Festival? Ajanta Ellora film समारोह में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का गोल्डन कैलाशा पुरस्कार मिला है? सही आंसर ऑप्शन ए है नानेरा। तो आपको जानना चाहिए नानेरा ग्रैंडफादर्स हाउस, ये एक राजस्थानी फिल्म है, इसको डायरेक्ट किया है दीपांकर प्रकाश ने। तो इसने अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में गोल्डन कैलाश अवार्ड जीता है फॉर द बेस्ट मूवी. आपको जानना चाहिए इसी मूवी ने ही best director, best screenplay, best editor award भी जीते हैं। आपको जानना चाहिए अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल है, इसका एट्थ एडिशन हाल ही में संपन्न हुआ है औरंगाबाद में। अच्छा, यहाँ पर कन्नड़ फिल्म योली एसरूम, इसने भी बेस्ट चाइल्ड आर्टिस्ट के लिए अवार्ड जीता है। बेस्ट एक्ट्रेस रही है अक्षता पंडावपुरा और बेस्ट एक्टर प्राइज क्या है जीतू कमाल को for Bengali film Aparajito. What is the maximum age entry for life insurance corporation Jeevan Azad plan? Jeevan Bima Nigam Jeevan Azad Yojana के लिए अधिकतम आयु प्रविष्टि क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर यहाँ ऑप्शन सी रहेगा फिफ्टी ईयर्स। देखिए, आपको जाना चाहिए life insurance corporation of India LIC ने जीवन आज़ाद ये प्लान लॉन्च किया है। Individual savings and life insurance से संबंधित है। तो ये एक limited period payment endowment plan है जो कि फैमिली को फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड कराता है यदि पॉलिसी होल्डर की कोई अनफॉर्चुनेट डेथ हो जाती है, और लोन फैसिलिटी के लिए जो लिक्विडिटी है उसको भी प्रोवाइड कराता है। साथ ही अगर जो पॉलिसी होल्डर है वो जीवित ही रहता है और पॉलिसी की मैच्योरिटी के बाद भी उसको जो लमसम है वो अमाउंट दी जाती है। तो इसमें जो मिनिमम बेसिक सम है वो दो लाख रुपए है और मैक्सिमम बेसिक सम है वो पाँच लाख रुपए है। ये पॉलिसी पंद्रह से बीस साल तक के लिए ली जा सकती है और जो प्रीमियम है इसमें का जो प्रीमियम पेइंग टर्म है ये पॉलिसी टर्म माइनस एट ईयर्स है, यानी कि अगर बीस साल तक की पॉलिसी लेनी है तो उसमें से आठ साल घटा दीजिए तो कितना हुआ बारह, तो बारह साल तक प्रीमियम देंगे आप, है ना। इसी तरह से यदि पंद्रह तक लेते हैं तो पंद्रह में से आठ घटा दीजिए, उतने साल तक आप प्रीमियम देंगे। इसमें जो मिनिमम एज एंट्री है नाइन्टी डेज़ की है और मैक्सिमम एज जो एंट्री की है वो फिफ्टी ईयर्स है। यही हमारा क्वेश्चन था।
Lakshmi Viswanathan who passed away recently was the exponent of which classical dance form? Lakshmi Viswanathan जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस शास्त्रीय नृत्य शैली की प्रतिपादक थी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी भरतनाट्यम। तो आपको जानना चाहिए जाने मानी Bharatanatyam dancer, guru, writer and research scholar Lakshmi Viswanathan का 78 की एज में निधन हो गया है। यहाँ आपको भरतनाट्यम के बारे में दो लाइनें जाननी चाहिए। बृहदेश्वरा टेम्पल एट थंजावुर, ये भरतनाट्यम का सेंटर रहा है 1000 सी से, और जो भरतनाट्यम है ये परफॉर्म किया जाता था देवदासी इसके द्वारा, इसलिए इसको दासियत्तम भी बोलते हैं। भरतनाट्यम तमिलनाडु का स्टेट डांस है, यहीं से ही ओरिजिनेट भी हुआ है। एक और Obituary हम साथ में देखेंगे, यूएस रॉक सिंगर डेविड क्रॉस्बी, इनका भी हाल ही में 81 की एज में निधन हो गया और ग्रैमी अवार्ड जीता था इन्होंने अपनी डेब्यू एल्बम आई सी यू के लिए। Which agency has published the annual status of education report ASER 2022? किस एजेंसी ने शिक्षा रिपोर्ट 2022 की वार्षिक स्थिति प्रकाशित की है? सही आंसर ऑप्शन सी है प्रथम। आपको जानना चाहिए प्रथम एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, इसने annual status of education report 2022 इसको रिलीज़ किया है। इसमें 616 रूरल डिस्ट्रिक्ट्स जिसमें कि 6.9 लाख चिल्ड्रन को कवर किया गया है 3 से 16 साल तक के एज ग्रुप में। तो एक हाउस होल्ड सर्वे रहा है, बच्चों का स्कूलिंग स्टेटस और उनके पास क्या बेसिक रीडिंग और अर्थमेटिक स्किल्स है ये जानने की कोशिश की गई है। तो दरअसल ये देखा गया है कि 2020-21 में जो स्कूल बंद थे तो उसका क्या इम्पैक्ट हुआ है और जब स्कूल खुल गए हैं 2022 में तब क्या इम्पैक्ट रहा है। इसमें बताया गया है जो ओवरऑल एनरोलमेंट है इस स्कूल्स में अक्रॉस द कंट्री ये बढ़ा है सभी लेवल्स पर। 6 से 14 साल तक के अगर हम बच्चों की बात करें तो उसमें 98.4% एनरोलमेंट है, जबकि 2018 में आ, मतलब पेंडेमिक से पहले ये 97.2% था। इसमें ये बताया गया है कि जो प्रपोर्शन ऑफ गर्ल्स हैं जो कि स्कूल में इनरोल्ड नहीं थी वो भी जो है घटा है, है ना। जो 11 से 14 साल तक की जो गर्ल्स एज ग्रुप है उनका जो शेयर है वो 2018 में 4.1% था, जो स्कूल में एनरोल नहीं है, ये घटकर अब 2% हो गया 2022 में। इसमें ये बताया गया है कि चिल्ड्रन ऑफ क्लास 3 ये स्टडीज़ में वीकर हो गए हैं, पहले के मुकाबले कमज़ोर हो गए हैं। इसमें भी बताया गया है कि अगर हम बात करें 2018 में तो eighty, eighteen point seven percent of class 3 children could read class 2 level text. तो जो क्लास 2 लेवल के टेक्स्ट होते हैं उसको पढ़ पाते थे 18.7% क्लास 3 चिल्ड्रन, लेकिन अब 2022 में जो है केवल 14.3% बच्चे ही पढ़ पाते हैं।
पेंडेमिक ने लर्निंग लॉस तो किया ही है, ये इन्होंने बताया है, और अर्थमेटिक्स से ज़्यादा रीडिंग में ये लॉस देखने के लिए मिला है। इस रिपोर्ट के अनुसार 16.4% of class 3 children do not recognise letters. साथ ही इसमें बताया गया है कि 2018 से 2022 के बीच जो प्राइवेट ट्यूशन्स लिए जा रहे हैं बच्चों के द्वारा, उसमें भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। 26.4% से बढ़कर 30.5% हो गया है। इसमें ये बताया गया है the percentage of state children aged 11 to 14 who are enrolled in government schools has risen from 65% in 2018 to 71.7% in 2022। 11 से 14 साल के बच्चों जो गवर्नमेंट स्कूल में उन जिनका इनरोलमेंट है वो बढ़ गया है। अब कितना हो गया, 71.7% हो गया है। पहले कितना 2018 में 65%। Which company signed an MOU with the Ministry of New and Renewable Energy for setting the annual performance target for the year 2022-23? किस कंपनी ने वर्ष 2022-23 के लिए वार्षिक प्रदर्शन लक्ष्य निर्धारित करने के लिए नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है, इरेडा। तो आपको जाना चाहिए Indian Renewable Energy Development Agency Limited IREDA, इसने एमओयू साइन किया है Ministry of New and Renewable Energy Government of India के साथ। किस लिए? 2022-23 के लिए एनुअल परफॉर्मेंस टारगेट सेट करने के लिए। आपको जाना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक टारगेट सेट किया है इरेडा के लिए कि 3361 करोड़ रुपए का रेवेन्यू ऑपरेशन अपने ऑपरेशन से ये जनरेट करके देगी। ठीक है, आपको जाना चाहिए इरेडा के जो चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर हैं ये प्रदीप कुमार दास हैं। Which IIT's incubated firm has developed Bhar OS indigenous mobile operating system? किस आईआईटी की इंक्यूबेटेड फर्म ने बार ओएस स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन बी आईआईटी मद्रास है। तो आपको जाना चाहिए Indian Institute of Technology Madras, IIT Madras incubated firm है एक, उसने इंडिजिनस मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप किया है जो कि इंडिया के 100 करोड़ मोबाइल फ़ोन यूज़र्स को बेनिफिट देगा। तो इसका नाम है बार ओएस, इसको आत्मनिर्भर भारत के तहत बनाया गया है। तो जो ये बार ओएस है इसमें नो डिफ़ॉल्ट ऐप्स हैं, एनडीए, यानी कि आपको फोर्स नहीं किया जाएगा कि आप ये ऐप यूज़ करें, ना ही कोई ट्रस्ट इशू रहेगा। साथ ही इसमें native over the air NOTA इस तरह का भी जो है आपको सुविधा दी जाती है जो कि आपके डिवाइस को सिक्योर बनाता है। ये जो बाहर ओएस है इसको डेवलप किया गया है जॉन के ऑपरेशंस प्राइवेट लिमिटेड, जॉन कोप्स, ये आईआईटी मद्रास प्रवर्तक टेक्नोलॉजीज फाउंडेशन द्वारा इंक्यूबेटेड है। और आपको बता दें जो ये फाउंडेशन है इसको फंडेड किया गया है Department of Science and Technology Government of India द्वारा under its National Mission on Interdisciplinary Cyber Physical Systems. तो केवल इतना जानना है आपको, आईआईटी मद्रास इंक्यूबेटेड जो स्टार्टअप है उसके द्वारा बनाया गया है। ठीक है, जो ये नाम लिखा है जॉइंट कॉप्स।
Which state government has allowed menstrual leave in all state universities? किस राज्य सरकार ने सभी राज्य विश्वविद्यालय में मेंस्ट्रुअल लीव की अनुमति दी है? सही आंसर ऑप्शन ए केरल है। तो देखिए higher education department in Kerala, इसने सभी एक ऑफिशियल ऑर्डर इशू किया है जिसमें कहा गया है कि जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इस डिपार्टमेंट के अंतर्गत आती हैं राज्य में, वहाँ पर मेंस्ट्रुअल लीव दी जाएंगी। साथ ही साठ दिन की मैटरनिटी लीव भी दी जाएंगी फीमेल स्टूडेंट्स को। Who made history by becoming the first Indian American politician to be elected as the Lieutenant Governor of the US state of Maryland? अमेरिकी राज्य मैरीलैंड के लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय अमेरिकी राजनेता बनकर किसने इतिहास रचा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है अरुणा मिलर। तो आपको जानना चाहिए हैदराबाद में जन्मे अरुणा मिलर, इन्होंने इतिहास रच दिया है। ये फर्स्ट इंडियन अमेरिकन पॉलिटिशियन बने हैं जो कि यूएस स्टेट ऑफ मैरीलैंड के लेफ्टिनेंट गवर्नर इलेक्ट हुए हैं। आपको जानना चाहिए ये एटीन्थ लेफ्टिनेंट गवर्नर इस स्टेट के बने हैं। Which of the following has signed a deal with Ashok Leyland and Ballard Power to develop Asia's first hydrogen mining truck? निम्नलिखित में से किसने एशिया के पहले हाइड्रोजन खनन ट्रक को विकसित करने के लिए अशोक लीलैंड और बैलार्ड पावर के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option C Adani Enterprises. तो जानिएगा अडानी एंटरप्राइजेस, इन्होंने अशोक लीलैंड और बैलार्ड पावर के साथ एक डील साइन की है जिसके तहत एशिया का first hydrogen fuel cell electric truck develop किया जाएगा mining logistics and transportation purpose के लिए। तो ये जो एफ सी ई टी है, hydrogen fuel cell electric truck है, ये 2023 में ही लॉन्च किया जाना है इंडिया में और इस प्रोजेक्ट को लीड करेगा Adani Enterprises. Who won NSCI All India Snooker Open title? NSCI Akhil Bharatiya snooker open का खिताब किसने जीता? सही answer option D Laxman Rawat. तो जानिएगा लक्ष्मण रावत, इन्होंने आदित्य मेहता को हरा दिया है और Bulgarian NSCI All India Snooker Open जीता है। ये जो NSCI snooker open crown है ये एक टूर्नामेंट है जिसे ऑर्गेनाइज किया जाता है National Sports Club of India के द्वारा। Who has won the ISA Award for Service to Humanity, a top civilian award of Bahrain? मानवता की सेवा के लिए बहरीन का शीर्ष नागरिक पुरस्कार आईएसए पुरस्कार किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है संदूक रोहित। तो देखिए Himalayan Cataract Project को फाउंडर डॉक्टर संदूक रोहित नेपाल से हैं ये। इन्होंने ISA Award for Service to Humanity जीता है। ये बहरीन का एक टॉप सिविलियन अवार्ड है। तो इसमें वन मिलियन यूएस डॉलर का कैश प्राइज इनको दिया गया है।
Indian Coast Guard ships ICGS Shaurya and Rajveer are on a six day visit to which country? भारतीय तटरक्षक जहाज ICGS शौर्य और राजवीर किस देश की छः दिवसीय यात्रा पर हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी बांग्लादेश। तो जानिएगा Indian coast guard ships ICGS Shaurya और ICGS राजवीर ये छः दिन की ट्रिप पर हैं चटगांव बांग्लादेश में। तेरह से उन्नीस जनवरी 2023 की तक ये यहाँ पर विजिट में रहे बांग्लादेश में तेरह से उन्नीस तक। तो ये किसके तहत हाल ही में भारत और जो बांग्लादेश के कोस्ट गार्ड हैं उनके बीच एमओयू साइन किया गया था, जिसके तहत कोऑपरेटिव इंगेजमेंट को बढ़ाने के लिए ये दोनों ही जो इंडियन कोस्ट गार्ड शिप हैं बांग्लादेश भेजी गई। Who has been appointed as the director of the National Health Authority? राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी प्रवीण शर्मा। तो जानिएगा Praveen Sharma in National Health Authority Ayushman Bharat Digital Mission under the Ministry of Health and Family Welfare में डायरेक्टर नियुक्त किया गया है और for a period of five years, पाँच साल के लिए। Vigyanika a science literature festival will be organised in which city? Vigyanika एक विज्ञान साहित्य महोत्सव किस शहर में आयोजित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी भोपाल है। तो जानिएगा विज्ञानिका जो कि एक साइंस लिटरेचर फेस्टिवल है, ये बाईस और तेईस जनवरी को ऑर्गेनाइज किया जाएगा India International Science Festival Bhopal Madhya Pradesh में। आपको जानना चाहिए जो C S I R National Institute of Science Communication and Policy Research New Delhi, Department of Biotechnology Government of India and Vigyan Bharati, ये सभी इस विज्ञानिका फेस्टिवल को कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। अच्छा, आप सभी जानते हैं कि eighth India International Science Festival ये भोपाल मध्य प्रदेश में शुरू होने वाला है और इस साल का जो ये इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल है इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है Ministry of Earth Sciences, Ministry of Science and Technology और विज्ञान भारती के द्वारा। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.